Hello everyone, this is Rahul Vishwakarma. So I hope आप लोग अच्छे होंगे और होली आप लोगों ने सेलिब्रेट कर लिया होगा। बाय द वे सबको हैप्पी होली। और जितने लोग भी देख रहे हैं उनको हम तहे दिल से शुक्रिया करते हैं क्योंकि वो होली खेल के भी यहाँ पे एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं। प्लीज़ कंफर्म करो आवाज़ आ रही है प्रॉपरली, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पेन गिर गया मेरा। चैट में सब लोग फटाफट एक कंफर्म कर दो कि आवाज़ प्रॉपरली आ रही है कि नहीं आ रही है। ऑलराइट, सो ज़्यादा हम लोग यहाँ पे टाइम पास नहीं करेंगे और डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक बहुत लोगों को टेंशन आ रहा है कि कैसे प्रिपेयर करेंगे, तो टेंशन मत लो, हो जाएगा। मोस्टली देखो मैंने जो लास्ट ईयर के वीडियोस है वो बनाए हैं, वो आप देख सकते हो, उसमें ज़्यादा कुछ रिड्यूस नहीं है। कुछ ऐसे टॉपिक्स है जो इंपॉर्टेंट नहीं थे वही रिड्यूस थे, बाकी मेरे प्रीवियस ईयर के वीडियो देख सकते हो। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है Network Technology, that is chapter number five, ठीक है। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम लोग फटाफट देख लेते हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि इस चैप्टर से आपको कितने मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है। तो देखोगे तो इस चैप्टर से, चैप्टर नंबर फाइव से टोटल पंद्रह मार्क्स का आता है। एक दो मार्क्स कभी-कभी इधर उधर और बढ़ा देते हैं, कम भी कर देते हैं, तो सोलह सत्रह मार्क्स का भी हो सकता है, ठीक है। ये एग्जैक्ट मैं नहीं बता रहा हूँ, अप्रोक्सीमेट इतना ही आता है, ठीक है। मोस्टली कम नहीं होता, ज़्यादा भी हो सकता है। तो देखो एक मार्क का कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है इस चैप्टर से, तीन मार्क का आता है एक क्वेश्चन तीन मार्क के लिए, ठीक है। चार मार्क का आपको आएगा तीन क्वेश्चन, यानी कि टोटल आपको मिल जाएगा यहाँ पे बारह मार्क्स। तो टोटल मिला के आपको पंद्रह मार्क्स का इस चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं। Alright, third and fourth chapter का एक वीडियो में ले लो, चलेगा, मैं ट्राई करता हूँ। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का पहला टॉपिक है ट्रांसमिशन मीडिया। ट्रांसमिशन मीडिया, देखो इसका नाम क्या है, ट्रांसमिशन, यानी कि कुछ तो ये ट्रांसमिट करने वाला है, राइट। मीडिया यानी कि किसी मीडिया के थ्रू। अब जैसे कि अपना रोड ही ले लो, रोड भी क्या है, एक, एक काइंड ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया है, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, एक एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करते हैं खुद को, या फिर कुछ सामान भेजना हो तो वो भी किसके थ्रू भेजते हैं, रोड के थ्रू, ठीक है। तो ट्रांसमिशन मीडिया, यहाँ पे हम लोग क्या भेजने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल भेजने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि आप इंटरनेट यूज़ करते हो, डेटा ट्रांसफ़र करते हो, तो वो क्या होता है, वो एक्चुअली में आप फोटो वीडियो में क्या भेजते हो, आप इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल भेजते हो, ठीक है।
The pathway through which individual systems are connected in a network is called transmission medium. यानी कि जैसे कि रोड में हम लोग एक दूसरे से कनेक्टेड है, यानी कि अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो हम लोग रोड के थ्रू कनेक्टेड, राइट, रोड के थ्रू कहीं एक एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। वैसे ही यहाँ पे जो आपके सिस्टम्स होते हैं, सिस्टम यानी कि कुछ भी हो सकता है, जो भी चीज़ें नेट इंटरनेट से कनेक्ट हो सकती है, यानी कि लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, या जो भी चीज़ें इंटरनेट से कनेक्ट हो सकती है, ठीक है, वो सारी चीज़ें क्या किसके थ्रू कनेक्ट करती है, ट्रांसमिशन मीडिया के थ्रू। एक पाथवे होता है जिसके थ्रू सारे नेट, सारे सिस्टम जो होते हैं, सारे मोबाइल, सारे लैपटॉप्स नेटवर्क के साथ कनेक्टेड होते हैं, उसे ही बोल देते हैं हम transmission media. Alright, transmission media make transmission of electric electronic signal possible from one computer to another. ठीक है, जैसे मैंने बताया हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसमिशन मीडिया के थ्रू क्या भेजते हैं, ट्रांसमिशन मीडिया के थ्रू हम लोग भेजते हैं इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल। ठीक है, तो सेम चीज़ है ये। अब जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स होते हैं ना, ये क्या होते हैं, ये बाइनरी पल्सेस होते हैं। ठीक है, ये बाइनरी पल्सेस यानी कि वन और जीरो के फॉर्म में, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो आपका सिस्टम होता है उसको क्या समझता है, उसको वन और जीरो यानी कि बाइनरी लैंग्वेज या पल्सेस समझते हैं। ठीक है, तो वो जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स है वो जनरेट करते हैं पल्सेस, जिसे हम बोलते हैं वन और zero. Each type of transmission media has special characteristics. और ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स मैं बताने वाला हूँ ना, ये मोस्टली आप देखोगे जितने भी काइंड ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया पढ़ने वाले हैं। अब ट्रांसमिशन मीडिया में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, वायरलेस मीडिया, वायर्ड मीडिया, ठीक है, जिसके अंदर अलग-अलग कोएक्सियल केबल, अलग-अलग ट्विस्टेड पेयर केबल, ये सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, फिर लैन वैन पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो उनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो यहाँ पे कुछ मेंशन किया। देखो, कॉस्ट ऑफ मीडिया हो गया, इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट हो गया, फिर इसका बैंडविड्थ हो गया, बैंड यूजेस हो गया, एटेन्यूएशन हो गया, इम्यूनिटी फ्रॉम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस हो गया। ये छः जो है कैरेक्टरिस्टिक्स आप बार बार हर जगह पढ़ने वाले हो, जितने भी हम लोग ट्रांसमिशन मीडिया पढ़ने वाले हैं, वायरलेस और वायर्ड वाले दोनों में। ठीक है, तो ये बार बार चीज़ें आएंगी, फिर भी मैं आपको ये सारे पॉइंट्स एक बार बता देता हूँ। इसमें तीन चार पॉइंट जो है वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, मतलब आपको तो अपने आप समझ में आ गया। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि कैसा कि एग्जाम में जो पॉइंट्स आएंगे ना, ऐसा नहीं कि जो आपके बुक में दिया है वही लिखो, ठीक है, आपको जो समझता है ना उसके हिसाब से भी आप लिख सकते हो अपने मन से, उसमें आपको फुल मार्क्स मिलते हैं। ऑलराइट, तो पहला देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स कॉस्ट ऑफ मीडिया। सब बाकी के चैप्टर भी लोगे, जी हाँ, बाकी के चैप्टर भी लेंगे। कॉस्ट ऑफ मीडिया यानी कि सपोज आप वायर यूज कर रहे हो या वायरलेस मीडिया यूज कर रहे हो, जैसे वाईफाई एंड ऑल हो गया, तो उसके अकॉर्डिंग उसका कॉस्ट लगता है। ठीक है, अगर आप वाईफाई सब यूज़ करोगे उसका ज़्यादा कॉस्ट लगेगा, वायर्ड वाला यूज़ करोगे उसका अलग कॉस्ट लगेगा। तो यही बताया गया है। One major factor in purchase of decision making any net networking component is the cost. जितने भी नेटवर्किंग कंपोनेंट आप परचेस कर रहे हो उस पर कॉस्ट पे डिपेंड होता है कि कितना उसका कॉस्ट है। For new fast technology cost is also more expensive, ठीक है। जितना नया टेक्नोलॉजी, जितना बेहतर, जितना अच्छी क्वालिटी की चीज़ें लोगे, उतना ही ज़्यादा वो क्या होगी, एक्सपेंसिव होगी, ठीक है। जैसे कि मोबाइल होता है, आप कम दाम वाले मोबाइल भी ले सकते हो, लो क्वालिटी वाले भी ले सकते हो, अच्छी क्वालिटी वाले ले सकते हो। हर एक चीज़ का एक लो क्वालिटी भी होता है और अच्छी क्वालिटी भी होता है। अब डिपेंड आपको क्या लेना है, right. Decision depend on application and standard of the resource, यानी कि वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसा यूज़ करने वाले चीज़ें, ठीक है। Therefore the network designer must settle for something which is cheaper and robust. तो जो भी नेटवर्क डिजाइनर होते हैं, जैसे सपोज आपके घर पे कोई वाईफाई लगाने आ रहा है, तो आज अगर अच्छा राउटर नहीं लगाएगा क्या होगा, आपका वाईफाई साइज चलेगा नहीं, ठीक है। भले ही आपका जो स्पीड है इंटरनेट का बहुत ज़्यादा हो, लेकिन राउटर अच्छा नहीं रहेगा तो वो स्पीड, यानी कि आपके घर में सपोज आपका घर बहुत बड़ा है तो वो पूरे घर में नहीं पकड़ेगा, राइट, कुछ दूरी पे ही पकड़ेगा, यानी कि आपको राउटर के बाजू में आके हमेशा खड़ा रहना पड़ेगा, राइट। तो आपका जो नेटवर्क डिज़ाइनर होता है उसको क्या होना चाहिए, वो ऐसा डिसाइड करना चाहिए कि वो बन, वो जो चीज़ें लगा रहा है वो चीपर भी हो, ज़्यादा कॉस्टली भी ना हो और रोबस्ट हो। रोबस्ट मतलब टिकाऊ होना चाहिए, ठीक है। और आज एक लेक्चर ले लो रात को प्लीज़, आधे लोग, आधे लोग होली खेल के आए, सब सोएंगे, एक और लेक्चर लेंगे तो सब भाग जाएंगे। ऑलराइट, इंस्टॉलेशन रिक्वायरमेंट ट्राई करूंगा मैं, रिकॉर्ड करके डालूंगा, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है installation requirement. Some transmission media require skill labour to install. Alright, जैसे सपोज आपने वाईफाई का ऑर्डर दे दिया, अपने घर में वाईफाई लगवा रहे हो, तो उसके लिए क्या चाहिए, तुम लगा सकते हो क्या वाईफाई? नहीं लगा सकते, राइट। उसके अंदर राउटर लगाना पड़ता है, वायर ज्वाइन करना पड़ता है। अभी तो फाइबर ऑप्टिकल केबल आ गया, उसके लिए अलग से आपको क्या करना पड़ेगा, उसका कटिंग विटिंग करना पड़ता है, राइट। तो इसके लिए स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट होती है अगर आप कुछ नया टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हो, राइट। कुछ टेक्नोलॉजीज में ऐसा है कि स्किल लेवल की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है, आप खुद से भी उसको इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। This increase the cost of network and it may cause certain delay. अगर यहाँ पे आपको स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट होगी तो यहाँ पे क्या होगा, आपका कॉस्ट इंक्रीज होगा, क्योंकि जो बंदा काम कर रहा है उसको भी तो पैसे देने पड़ेंगे, ठीक है। Before installation we need to prepare actual physical layout of network. अब देखो, जैसे आपके घर में लगता है, बेसिक से एग्जांपल लेते हैं, घर में वाईफाई लगाना है तो आप पहले डिसाइड करो राउटर कहाँ पे लगाना है, ठीक है, क्योंकि पूरे घर में आपका सिग्नल पकड़ना चाहिए, राइट। तो आप डिसाइड करते हो, उसके बाद आपको नेक्स्ट डिसाइड करना है कि जो राउटर का वायर है वो कहाँ कहाँ से जाएगा, ठीक है। तो ये फिजिकल लेआउट आप पहले प्रिपेयर करते हो, एक्चुअली में नहीं प्रिपेयर करते बट दिमाग में प्रिपेयर करते हो, उसको बताते हो ऐसा। बट जब बड़े बड़े कंपनीज में सारी चीज़ें काम होती हैं तो क्या होगा, वहाँ पे प्रॉपरली सबका लेआउट बनता है, तब उसके बाद काम स्टार्ट किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट इज बैंडविड्थ, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कैरेक्टरिस्टिक्स है बैंडविड्थ। बैंडविड्थ यानी कि कितना जगह है, कितना जगह है एट ए टाइम डेटा को सेंड करने के लिए, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो मैंने एग्जांपल लिया एक रोड का। अब देखो आपने देखा रहेगा सिंगल लेन रोड देखा रहेगा, मल्टीपल, मल्टीपल लेन रोड देखा रहेगा। तो सिंगल लेन पे क्या होगा, देखो एक गाड़ी एट ए टाइम ही जा सकती है, ठीक है। लेकिन अगर आपका रोड मल्टी लेन है तो मल्टी बहुत सारी गाड़ी एक साथ जा सकती है, ठीक है। यहाँ पे देखो फाइव लेन यहाँ पे फाइव लेन रोड है तो बहुत सारी गाड़ी पांच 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 गाड़ी साथ में जा सकती है, राइट। तो ये बैंडविड्थ है ना, ये डिसाइड करता है। आप जब इंटरनेट लेते हो तो वहां पे आपको बैंडविड्थ मेंशन किया जाता है, इसका इस इंटरनेट का बैंडविड्थ इतना है। ये जो बैंडविड्थ है ना, ये डिसाइड करता है कि आपके इंटरनेट की स्पीड कितनी होगी, ठीक है। तो जैसे अभी फाइबर ऑप्टिकल केबल आ गया, जियो फाइबर आ गया, उनका बैंडविड्थ बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए उसकी स्पीड बहुत अच्छी होती है, ठीक है। मतलब वो मल्टी लेन उनका क्या होता है, बैंडविड्थ होता है। अब देखो जैसे कि यहाँ पे है, एक ही, यहाँ पे क्या हो रहा है, एक ही बिट एट अ टाइम, ये गाड़ी समझ लो एक बिट है, ठीक है, एक, एक ही बिट एट अ टाइम यहाँ पे जा पा रही है। तो इसका क्या होगा, ये वन एम बी पी एस का बैंडविड्थ बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे इसको, वन एम बी पी एस का बैंडविड्थ। बट यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे पांच पांच बिट एक साथ ट्रैवल कर रही है, तो इसको, इसको बोलेंगे फाइव एम बी पी एस, ठीक है। इसका बैंडविड्थ क्या बोलेंगे, five M B S, M B P S की स्पीड है इसको, ठीक है। Bandwidth is a measure of the measure of the capacity of the medium to transmit data, यानी कि ये बताता है कि आप उस जो मीडियम से आप डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं उसकी कितनी कैपेसिटी है, यानी कि जो रोड से आप जा रहे हो उसकी कैपेसिटी कितनी है, एट ए टाइम वो कितने व्हीकल्स को एक साथ लेके जा सकता है, ठीक है। Data transmission rate is number of bit transmitted per second, ठीक है। एक सेकेंड में कितने बिट्स, एक सेकेंड में कितनी गाड़ियां जा रही हैं या फिर एक सेकेंड में कितने बिट्स ट्रांसमिट हो रहे हैं, वो बताता है आपका कि कित-, ये बताता है आपका ट्रांसमीटर रेट, यानी कितना डेटा ट्रांसमिट हो सकता है, ठीक है। Bandwidth of the cable depend on the cable length. अब एक और चीज पे बैंडविड्थ डिपेंड होता है, केबल लेंथ। अगर आपका जो केबल का लेंथ बहुत बड़ा है तो आपका बैंडविड्थ बहुत कम होगा, ठीक है। आपका केबल का लेंथ कम है, ठीक है। Cable so for all cable designs maximum length for cable runs are specified. Mostly जब हम केबल लगाते हैं ना उस पर स्पेसिफाई रहता है, मेंशन क्या रहता है कि कितना ज्यादा इसका बैंडविड्थ, कितना लंबा अगर वायर यूज करोगे तो कितना बैंडविड्थ आपको मिलेगा। Alright, beyond these limit the highest frequency signals can decline and error occurs in the data signal. अगर ज्यादा लंबा वायर यूज करोगे, ठीक है, तो उस समय क्या होगा, उससे यहाँ पे क्या होगा, जो सिग्नल्स है वो उनका स्ट्रेंथ कम हो जाएगा, ठीक है, डिक्लाइन हो जाएगा। इससे आपका जो सिग्नल्स है उसमें एरर्स अकर होंगे, ठीक है, प्रॉपरली आपका नेट नहीं पकड़ेगा।
इसका स्पीड सर इसका पीडीएफ मिल सकता है, इसका पीडीएफ Telegram ग्रुप में आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो नोट्स रहेंगे Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे सारे नोट्स में जितने भी नोट्स या जो भी न्यूज़ रहता है मैं Telegram के ग्रुप पे डालता हूँ, तो Telegram ग्रुप फटाफट जिसने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, ठीक है। Alright, next is band uses. अब हमने हम लोगों ने सीख लिया कि बैंडविड्थ क्या होता है। अब बैंड यूजेस यानी कि उस बैंडविड्थ को हम क्या और ऑप्टिमाइज तरीके से यूज कर सकते हैं। तो इसके दो तरीके होते हैं, एक बेस बैंड होता है, एक होता है ब्रॉड बैंड, ठीक है। तो बेस बैंड में आप देखोगे तो क्या होगा, ये आपका बैंडविड्थ है, इसमें एट अ टाइम एक ही सिग्नल जा रही है, ठीक है। बट ब्रॉड बैंड में देखो at a time multiple signal हम लोग भेज रहे हैं। ऑलराइट, तो there are two transmission mode, base band और ब्रॉड बैंड ट्रांसमिशन, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, base band devote the entire capacity of the medium to one communication channel, यानी कि ये जो बेस बैंड होता है ना, इसमें पूरा का पूरा एक ही सिग्नल पूरा खा जाता है स्पेस। लेकिन ब्रॉड बैंड में क्या होता है, मल्टीपल सिग्नल एक साथ भेज सकते हो। ऑलराइट, तो ब्रॉड बैंड क्या होता है, बेटर होता है किससे, बेस बैंड से। लेकिन जो broadband enable two or more communication channel to share the bandwidth of the communication medium, यानी कि ब्रॉडबैंड आपको इनेबल करता है कि आप दो से ज्यादा तीन, दो या तीन सिग्नल एक साथ भेज सकते हो, ठीक है। Base band is most common mode of operation, mostly लेकिन यूज किया जाता है बेस बैंड, ठीक है। किसमें यूज किया जाता है, लैन में, लोकल एरिया नेटवर्क जो होता है, आगे हम लोग पढ़ने वाले क्या होगा, तो लोकल एरिया नेटवर्क में हम लोग मोस्टली यूज करते हैं base band mode. In base band mode signalling can be analogue और डिजिटल। यहाँ पे देखो ये डिजिटल सिग्नल भेजा जा रहा है, इसके अंदर आप एनालॉग सिग्नल भी भेज सकते हो, ठीक है। एनालॉग मतलब ऐसा कुछ सिग्नल। ऑलराइट, तो आई होप आपको बेस बैंड और ब्रॉड बैंड दोनों समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट इज एटेन्यूएशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एटेन्यूएशन यानी कि सब एग्जांपल लेते हैं। एटेन्यूएशन यानी कि आप सपोज आपके पास एक बाइक है, ठीक है, अब वो एक लीटर में कितना दूरी तय करती है उसको बोलेंगे एटेन्यूएशन, यानी कि एक लीटर के बाद वो कब बंद होगी, ठीक है, कितना किलोमीटर जाएगी उसको बोलेंगे एटेन्यूएशन। ऑलराइट, यानी कि आपने सिग्नल तो भेजा, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल या डेटा भेजा, लेकिन वो क्या होगा, कुछ टाइम बाद वो उसका वो वीक पड़ जाएगा, ठीक है। बहुत लंबा का डेटा भेजना है तो वो क्या होगा, कुछ टाइम बाद वीक पड़ जाएगा। जैसे आपकी गाड़ी एक लीटर में, एक लीटर के बाद आप, आपकी गाड़ी में सपोज एक ही लीटर पेट्रोल है, उसके बाद जाके बंद हो जाएगी, उसके बाद क्या करना पड़ेगा, आपको पेट्रोल भराना पड़ेगा, उसके बाद आपकी गाड़ी को स्ट्रेंथ मिलेगा, उसके बाद भागेगी, राइट। वैसे ही आपके सिग्नल को, आपके सिग्नल भी पूरा एक साथ ट्रैवल नहीं कर सकता, उसको भी क्या करना पड़ेगा, री, री, रिन्यू करना पड़ता है, उसको भी पेट्रोल डालना पड़ता है। यहाँ पे पेट्रोल के लिए हम लोग यूज करते हैं रिपीटर्स, ठीक है, हम लोग रिपीटर्स आगे पढ़ने वाले हैं। तो सिग्नल को वापस स्ट्रेंथ देने का काम कौन करता है, रिपीटर्स, ठीक है। Attenuation is a measure of how much a signal weakness as it travel through a medium, यानी कि आपका जो सिग्नल है वो कितना दूरी ट्रेवल कर सकता है और कितने दूरी के बाद, ठीक है, वो क्या होगा, वीक हो जाएगा। ऑलराइट, उसको बोलते हैं एटेन्यूएशन।
A signal pass through a medium, part of the signal is absorbed and make the signal weak. क्या होता है जब आप सिग्नल भेजते हो तो उसका कुछ पार्ट धीरे धीरे ऑब्जर्व होते रहता है, इसलिए वो सिग्नल वीक होते जाते रहता है, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है यहाँ पे वो सिग्नल वीक होता है यहाँ पे, इसलिए एटेन्यूएशन आता है। Attenuation decide the cable length when the signal strength fall below certain limit, then at receiving station noise may appears. यानी एटेन्यूएशन डिपेंड किसके होता है, के, केबल के लेंथ के ऊपर। जैसे आपका पेट्रोल, आपका, आपका जो बाइक है वो कितना दूर जाएगा वो भी किस, किसके ऊपर डिपेंड है कि किलोमीटर, मतलब कितना दूरी तय कर सकता है, राइट। वैसे ही एटेन्यूएशन भी डिपेंड होता है कि कितना आपका केबल का लेंथ है और सिग्नल को कितना दूरी तय करना है, ठीक है। अगर आपका सिग्नल वीक हो जाएगा तो वहां पे हमको लगाना पड़ेगा क्या, रिपीटर। जैसे पेट्रोल पंप होता है वैसे रिपीटर होता है सिग्नल्स के लिए, ठीक है। Repeaters are used to regenerate signal. तो रिपीटर्स क्या करते हैं, जो भी सिग्नल है उसको रीजनरेट यानी कि स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं और वापस से वो सिग्नल आगे बढ़ता है। जैसे आप पेट्रोल भराते हो वापस आगे जाते हो, वैसे ही यहाँ पे रिपीटर्स का काम करते हैं पेट्रोल पंप का, ठीक है। Next is EMI, electromagnetic interference. अब देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस यानी कि ये जो चीज है ना, ये क्रॉस टॉक, यानी कि आपने एक्सपीरियंस तो किया अपने लाइफ में, यानी कि आप सपोज अपने फ्रेंड को आपने कॉल किया और कभी-कभी क्या होता है दूसरे का आवाज सुनाई देता है, उसको ही बोलते हैं क्रॉस टॉक, ठीक है। अब आपका जो ट्रांसमिशन मीडिया यानी कि आपका जो वायर ट्रांसमिशन या वायरलेस ट्रांसमिशन कितना इम्यून है, ठीक है, कितना स्ट्रेंथ है उस, उसके पास कि वो, वो उसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस पैदा ना हो, यानी कि दूसरे की आवाज सुनाई ना पड़े, तो उसको बोलते हैं इम्यूनिटी फ्रॉम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। ये अलग इसका नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। Electromagnetic interference consist of outside electromagnetic noise that distorts the signal in a medium, ठीक है। होता क्या है कि आपने देखा रहेगा बहुत सारे केबल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक साथ जाते हैं, एक साथ बहुत सारे केबल्स जाते हैं, राइट। तो होता क्या है कि हर एक केबल के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स जाती हैं, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स कभी-कभी बाहर आके दूसरे केबल्स के थ्रू पास होने लगते हैं, इसलिए आपको दूसरे का नॉइस, दूसरे का आवाज सुनाई देता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस। आपका केबल इससे कितना ज़्यादा इम्यून है, मतलब कितना ज़्यादा स्ट्रेंथ है कि उसके अंदर दूसरे की आवाज़ सुनाई नहीं देगी। EMI is interfere, interfering the signal and make the difficult for computer to decode the signals, ठीक है। An example of electromagnetic interference is the cross talk. जैसे मैंने बताया कि कभी-कभी आप कॉल करते हो, बात करते हो तो तीसरे की आवाज़ सुनाई देती है कभी-कभी फोन के अंदर, right. Cross talk occurs when a signal from one wire is picked up by another wire, ठीक है। आपका जो सिग्नल आप, आप जो बोल रहे हो वो किसी और वायर से जा रही है, लेकिन क्या हो रहा है उसके बाजू से दूसरा वायर है जहां से दूसरे का आवाज़ जा रहा है, लेकिन क्या हो रहा है कभी-कभी वो आवाज़ ना आपके आवाज़ आपके वायर के अंदर चले जाता है, इसलिए, इसलिए उसका आवाज़ सुनाई देता है, right.
In computer network large number of cables are located close together, ठीक है, बहुत सारे केबल्स होते हैं एक साथ जाते हैं, एक साथ क्लोज रहते हैं, वहाँ से ही, ठीक है, गुजरते हैं। Therefore cross talk is a significant problem in a network. Alright, so ये था आपका ट्रांसमिशन मीडिया और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स। आई होप आपको समझ में आ गया। फटाफट चैट में कंफर्म करो, ये टॉपिक आप लोगों को एकदम मस्त में समझ में आ गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, फटाफट चैट में कंफर्म कर दो। चैप्टर थ्री और फोर हुआ है क्या? थ्री और फोर नहीं हुआ है, ठीक है। Alright, next is cable media. अभी हम लोगों ने पढ़ा ट्रांसमिशन मीडिया, तो ट्रांसमिशन मीडिया में दो हो सकते हैं, या फिर केबल मीडिया हो सकता है या फिर वायरलेस मीडिया हो सकता है, ठीक है। तो पहला हम लोग पढ़ेंगे, समझ आ रहा है? यस सर, वेरी गुड। नहीं आएगा तो बता देना चैट में नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। तो केबल मीडिया क्या होता है? केबल मीडिया आपको पता है, अलग-अलग टाइप के केबल्स होते हैं, आपने पढ़ा रहेगा, coaxial cable, twisted pair cable, ठीक है। फिर इसके बाद fibre optical cable, Jio fibre आपने सुना रहेगा। तो ये तीन ही केबल अपने को पढ़ना है, कोएक्सियल केबल, ठीक है, ट्विस्टेड पेयर केबल और फाइबर ऑप्टिकल, यानी कि जो जियो फाइबर में यूज होता है फाइबर ऑप्टिकल केबल। राइट, तो there are three types of network cabling media, coaxial cable, twisted pair cable और fibre optical cable. Sir microprocessor के प्रोग्राम लिखना सिखा देना। जी हाँ, इसके बाद मैं ट्राई करूंगा, वो वीडियो रिकॉर्डेड वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। ठीक है, तो पहला केबल पढ़ते हैं हम लोग, कोएक्सियल केबल, ठीक है। कोएक्सियल केबल देखो एकदम खतरनाक सा एक केबल है, दिख रहा है आप लोगों को खतरनाक सा केबल ये वाला, ठीक है। तो इसमें देखो होता क्या है, एक कॉपर वायर जहां से आपका इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास होता है, उसके बाद यहाँ पे एक इंसुलेशन होता है जो सेपरेट करता है। ये इंसुलेशन का काम क्या है, इसको और ये जो कॉपर मेश है, इन दोनों को, कॉपर वायर और कॉपर मेश को सेपरेट करने का काम करता है कौन, इंसुलेशन बीच में लगा है, क्योंकि ये दोनों कॉपर का है तो इसके अंदर क्या हो सकता है, प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए यहाँ पे सेपरेटर लगा है। फिर इसके बाद आउटसाइड इंसुलेशन, यानी कि ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है आपके वायर को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये यहाँ पे कॉपर मेश क्यों लगाया, क्योंकि ये आपका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस जो क्रॉस टॉक है उसको कम करने का काम करता है, इसलिए यहाँ पे इसको कॉपर मेश लगाया गया है। ऑलराइट, इसको बोलते हैं कोएक्सियल केबल। एग्जाम में आएगा तो ऐसा डायग्राम आप बना लेना, ठीक है, एग्जाम में ऐसा डायग्राम बना लेना मस्त में। तो आगे बढ़ते हैं, देखो इन कोएक्सियल केबल there are two conductor sharing common axis, ठीक है, दो कंडक्टर यहाँ पे, कॉपर वायर है और एक कॉपर मेश है। ऑलराइट, अब इसके कंपोनेंट्स क्या है, centre conductor is solid copper wire, ठीक है, स्टैंडर्ड वायर, देखो यहाँ पे ये क्या है, एक सॉलिड कॉपर वायर है। फिर इसके बाद एक आउटर कंडक्टर है ये वाला, ठीक है, form a tube surrounding the inner conductor, this conductor is made of braided wires. Braided wire यानी कि देखो कॉपर का मेश है तो ऐसा सिला गया है, ठीक है।
This conductor is made of braided wire, metallic foil of or both. The outer conductor is called as called as a shield. Shield क्यों किया जाता है? क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस से बचाता है। This serve as the ground and protect inner conductor from EMI. यानी कि ये क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस जो होता है उससे प्रोटेक्ट करता है, यानी कि दूसरे की आवाज़ आपको सुनाई ना दे, ठीक है, दूसरे की गर्लफ्रेंड की आवाज़ सुनाई ना दे, उसके लिए ये आपको बचाता है। या आप अपनी गर्लफ्रेंड से बात करें तो वो आवाज़ नहीं जानी चाहिए, राइट। तो ये उसको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, ये शील्ड का काम करता है। An insulator layer keep outer conductor space evenly from the inner conductor. देखो एक इंसुलेटर लेयर है यहाँ पे, वो क्या करता है, ये इन दोनों के बीच में प्रॉपर स्पेस बनाए रखता है ताकि ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ ना जाए। ऑलराइट, इसके बाद प्लास्टिक जैकेट, यहाँ पे देखो आउटसाइड इंसुलेशन लगा है, ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है वायर को डैमेज होने से। ऑलराइट, एग्जाम में आएगा तो आप ऐसा कुछ बना लेना, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब इसमें भी दो टाइप होते हैं, दो टाइप के कोएक्सियल केबल होते हैं, एक होता है थिन नेट और एक होता है थिक नेट। देखो इसके नाम में इसका काम है, थिन नेट मतलब ये होता है थिन, थिन होगा तो फ्लेक्सिबल होगा और कम एक्सपेंसिव होगा। थिक नेट जो होगा वो क्या होगा, थिक होगा, हार्ड होगा और एक्सपेंसिव होगा, ठीक है। इस पर थोड़ा डिटेल में और देख लेते हैं। जो थिक नेट होता है ये क्या होता है, मोस्टली इथरनेट बेस्ड, जो आपने कभी यूज़ किया रहेगा कि नहीं पता नहीं, बट आपके लैपटॉप में देखो एक इथरनेट केबल का यहाँ पे आपको कनेक्शन प्रोवाइड करा जाता है, राइट। इथरनेट केबल आप वहाँ पे कनेक्ट कर सकते हो, तो उसके लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। Ethernet based LAN using thick cable R G eight बोलते हैं उसको, cable that is zero point four inch. कितना मोटा होता है, थिक नेट यानी थिक है तो ये 0.4 इंच मोटा होता है, उसका डायमीटर होता है। Okay, for internet connection are referred as thicknet are ten base five system, या फिर इसको बोला जाता है ten base five. Ten base five यानी टेन मतलब यहाँ पे आपका जो स्पीड देगा वो कितने का स्पीड देगा, टेन एम बी पी एस का स्पीड देगा। बेस मतलब यहाँ पे बेस बैंड हम लोगों ने जो पढ़ा था, बेस बैंड, ब्रॉड बैंड, तो ये वो वाला बेस बैंड है, ठीक है। अब इसमें पांच फाइव रिप्रेजेंट करता है कि कितना डिस्टेंस कवर कर सकता है, 500 मीटर्स ये क्या कर सकता है, कवर कर सकता है। ठीक है, टेन बेस फाइव में बहुत कुछ मीनिंग है, टेन एमबीपीएस, बेस मतलब बेस बैंड, बेस बैंड और फाइव मतलब 500 मीटर्स वो क्या कर सकता है, ट्रैवल कर सकता है, ठीक है, प्रॉपरली। अभी थिन नेट है, थिन मतलब ये होगा पतला, पतला होगा तो ज्यादा दूर ट्रैवल नहीं कर पाएगा, ठीक है। इथरनेट बेस यूजिंग थिनर, ये भी क्या होता है इथरनेट में, इथरनेट यानी कि समझ लो आपका इंटरनेट केबल के थ्रू जब इंटरनेट प्रोवाइड किया, जब वाईफाई नहीं था, ठीक है, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं आर जी एट, इसको बोलते हैं आर जी फिफ्टी एट, ठीक है। अब ये 0.4 इंच मोटा था, ये 0.2 इंच मोटा रहता है, ठीक है। और इसको बोलते हैं टेन बेस टू, यानी कि टेन एम बी पी एस की स्पीड प्रोवाइड करता है, ये भी बेस, बेस बैंड यूज करता है, और टू मतलब 200 मीटर्स डिस्टेंस कवर कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये सारी चीजें वही लिखी गई हैं।
अब देखो एडवांटेजेस क्या है कोएक्सियल केबल के, तो पहला तो है coaxial cable is better shielded than the twisted pair cable. आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं twisted pair cable. Chat read करो, ओके। कौन सा क्लास है ये सर? ये है आपका Computer Science का chapter number 5, Network Technologies. Alright, the coaxial cable is better shielded than twisted pair cable. Twisted pair cable जो ऐसा ऐसा आपने देखा रहेगा वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। It can span longer distance at higher data transmission speed, ठीक है। और ये क्या कर सकता है, लंबा डिस्टेंस कवर कर सकता है। बेटर शील्डेड यानी कि वो जो कॉपर का मेश था उसको बोला है बेटर शील्डेड। और it's, it's shielding provide better resistance to EMI, यानी कि ये क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस को बेटर मतलब रजिस्ट करता है, ठीक है। इसमें ज़्यादा किसी और की आवाज़ सुनाई नहीं दे सकती। Attenuation is less than twisted pair cable, इसमें एटेन्यूएशन भी क्या होता है, कम होता है, ठीक है, ट्विस्टेड पेयर केबल्स के, ठीक है, अगर कंपेयर करेंगे तो। एटेन्यूएशन आपको पता है ना, जैसे कि आपका एक लीटर में कितना दूर जाएगा, वैसे ही ये आपका सिग्नल कितना ट्रैवल करेगा उसके बाद वो वीक पड़ेगा, उसको बोलते हैं एटेन्यूएशन। अब इसके देखो एडवांटेज रहेंगे तो डिसएडवांटेज भी रहेंगे। तो डिसएडवांटेज क्या है, it is relatively more expensive than twisted pair, ठीक है, ये ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, but less than fibre optical cable, लेकिन कम एक्सपेंसिव होता है फाइबर ऑप्टिकल केबल। अगर आप वाईफाई लगा रहे हो फाइबर ऑप्टिकल वाला, जियो फाइबर वाला, थोड़ा महंगा पड़ता है अभी, ठीक है, लेकिन स्पीड भी अच्छी देता है। Bandwidth capacity is comparatively less than the fibre optical, लेकिन इसकी जो बैंडविड्थ कैपेसिटी है ये ट्विस्टेड पेयर केबल से ज़्यादा होती है, लेकिन फाइबर ऑप्टिकल केबल से नहीं होती है। फाइबर ऑप्टिकल केबल का सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, जो हम लोगों ने ट्रांसमिशन मीडिया में कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ा था ना, वही कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे भी है। इसका कॉस्ट क्या होगा, इंस्टॉलेशन क्या होगा, बैंडविड्थ क्या होगा, एटेन्यूएशन क्या होगा, ईएमआई क्या होगा, ठीक है, ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़े हैं। तो कॉस्ट हम लोगों ने देखा कि जो थिननेट होता है, मतलब पतला वायर लोगे ना तो उसका कॉस्ट लो रहेगा, लेकिन मोटा वायर लोगे ना तो उसका कॉस्ट ज़्यादा होगा। इंस्टॉल में, इंस्टॉलेशन के लिए कोई ज़्यादा स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है, ठीक है। Coaxial, coaxial is easy to install, installation of the thinnet cable is also expensive, inexpensive, ठीक है। अगर पतला वायर आप इंस्टॉल कर रहे हो तो उसके लिए एक्सपेंस, मतलब एक्सपेंस ज़्यादा नहीं लगता है। बैंडविड्थ, बैंडविड्थ मैंने बताया था कितना ज़्यादा ट्रांसमिट कर सकता है data. LAN based coaxial cable gives bandwidth in between 2.5 Mbps to 10 Mbps। हम लोगों ने देखा था 10 बेस थिननेट और थिननेट में, थिकनेट और थिननेट में दोनों में 10 बेस 2 या 10 बेस 5 था, यानी 10 एमबीपीएस तक का स्पीड तो दे देगा। और thicknet coaxial cable gives higher bandwidth, लेकिन ज़्यादा वाला जो मोटा वाला था थिकनेट वाला, वो ज़्यादा आपको बैंडविड्थ दे सकता है, ठीक है। एटेन्यूएशन यानी कि कितना ज़्यादा ट्रैवल कर सकता है। तो हम लोगों ने देखा था कि जो थिकनेट वाला था 500 मीटर्स ट्रैवल कर सकता है और जो थिननेट वाला है वो 200 मीटर्स तक ट्रैवल कर सकता है, ठीक है। ईएमआई हम लोगों ने देखा था कि इसमें अलग से क्या था, कॉपर मैश था, राइट, जो अलग से शील्ड प्रोवाइड करता है जिससे इसका ईएमआई क्या होगा, कम होगा, ठीक है। Next is twisted pair cable, ऐसा वाला सांप की तरह, ठीक है। ये आपने हर जगह देखा रहेगा, आपको दुकान पे भी हर जगह मिल जाता है, कोएक्सियल भी मिल जाता है इजिली, बट अभी मोस्टली यूज नहीं होता कोएक्सियल। ट्विस्टेड पेयर केबल यानी कि आपने ये वाले केबल देखे रहेंगे जो एक दूसरे के साथ ऐसे सांप की तरह लपेटे रहते हैं। अब ये ट्विस्टेड क्यों रहते हैं, इसका एक रीजन है। ट्विस्टेड इसलिए रहते हैं क्योंकि ये जो ईएमआई रहता है ना वो कम करता है। जब केबल ट्विस्टेड रहता है तो इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस क्या होता है, कम होता है, ठीक है, इसलिए ये इसको ट्विस्ट किया जाता है। आपको डायरेक्ट भी डायरेक्ट भी वो दो केबल ऐसा दे सकते हैं, लेकिन उसको ट्विस्ट किया जाता है, उसका रीजन है। ऑलराइट सर, आईएमपी क्वेश्चन दो ना, आईएमपी क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने दिया है, शायद मैंने इस पे भी भेजा था, क्या बोलते हैं, Telegram पे भी भेजा था, फिर भी मैं वापस भेज दूंगा, ठीक है। पार्ट वन पार्ट टू दोनों का आईएमपी क्वेश्चन सारे चैप्टर्स का दे दिया था, लास्ट ईयर ही दिया था, सेम वही वही आप रिफर कर सकते हो, ठीक है। चलो, twisted pair cable consist of two wires of conducting material like copper insulated from each other by plastic. तो दो ट्विस्टेड पेयर केबल एक या एक से ज़्यादा ट्विस्ट हो सकते हैं, मतलब यहाँ पे दो वायर भी हो सकता है या दो से ज़्यादा भी ट्विस्टेड पेयर केबल्स एक साथ लगाया जा सकता है। तो इसमें देखो ये क्या होता है, कॉपर का कंडक्टर होता है, उसके ऊपर फिर इसके बाद प्लास्टिक जैकेट लगाता है ताकि वो डैमेज ना हो जाए, ठीक है। इतना ही रहता है ट्विस्टेड पेयर केबल में। It consist of two or more strands of copper wire twisted together, दो से ज़्यादा वायर्स भी ट्विस्ट हो सकते हैं, ठीक है। This twisting reduce the sensitivity of the cable to EMI. मैंने बताया था आपको ये ट्विस्ट जो किया जाता है ये ऐसे डिजाइन के लिए नहीं किया जाता है। इसमें क्या होता है, ये रिड्यूस करता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस को, क्या करता है ये रिड्यूस करता है, ठीक है। क्रॉस टॉक ना हो जाए इसकी, उससे वो रिड्यूस करता है, ठीक है। Also reduce the tendency of cable to radio, okay, radiate radio frequency noises, ठीक है। दो चीज से प्रोटेक्ट करता है, एक ईएमआई से और रेडियो फ्रीक्वेंसी नॉइज से, ठीक है, क्योंकि ये केबल कभी-कभी आपका इंटरनेट में भी और टेलीफोन में भी यूज किया जाता है। This cable is use to connect PC to either hub or MU, MU media access unit होता है, ओके। तो हब हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। हब मतलब एक डिवाइस होता है जिससे बाकी सारे पीसीज कनेक्टेड होते हैं, आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए यूज होता है mostly. Also commonly use in telephone network. पहले जो टेलीफोन आते थे डब्बा वाले, ठीक है, जो ऐसे ऐसे बटन दबा के फिर आप लगाते थे, उसके लिए आपने देखा रहेगा एमटीएनएल का ये वायर ऐसे ही लग, ट्विस्टेड पेयर केबल्स रहते थे उसके अंदर, ठीक है।
Twisted pair cables are also of are of two types. इसके भी दो टाइप होते हैं, एक होता है सील्ड एसटीपी बोलते हैं, कभी कभी एग्जाम में इसका डिफरेंस पूछा जाता है। तो सील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल और होता है एक अनसील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल, ठीक है, ये दो होते हैं। इसको हम लोग एकदम ध्यान से अच्छे से पढ़ लेते हैं वापस से, तो मैंने आगे कवर किया है, देखो यहाँ पे तो ट्विस्टेड पेयर केबल, देखो यहाँ पे इसको बोलते हैं सील्डेड ट्विस्टेड पेयर या फिर एसटीपी। कभी कभी एग्जाम में सिर्फ एसटीपी दिया रहता है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना। एसटीपी और यूटीपी, यूटीपी मतलब अनसील्डेड ट्विस्टेड पेयर, एसटीपी मतलब सील्डेड ट्विस्टेड पेयर, ठीक है। Shielded twisted pair cable consist of one or more twisted pair cables of enclosed in a foil wrap and woven copper shielding. Simple सा डिफरेंस एक ही होता है कि इसके अंदर देखोगे तो अलग से एक यहाँ पे रैप लगा रहता है, ठीक है, इसके अंदर अलग से एक रैप लगा रहता है फॉइल का, जिसकी वजह से इसको बोलते हैं shielded twisted pair cable. Unshielded में ये रैप नहीं होगा, देखो यूटीपी में ये रैप नहीं है और एसटीपी में यहाँ देखो अलग से एक फॉइल लगाया है, रैप लगाया है, एल्यूमिनियम फॉइल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो एग्जाम में आया तो आप ऐसा बना सकते हो कि यहाँ पे देखो ऐसा दो shielded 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 twisted pair cable रहेंगे, यहाँ पे देखो दो ट्विस्टेड पेयर केबल बना दिया, यहाँ पे शील्ड बना दिया कि इसके ऊपर हम लोग ने क्या किया है, फॉइल लगाया है, फिर इसके ऊपर से जैकेट है। एग्जाम में ऐसा बना सकते हो आप। ऑलराइट, तो देखो इसके ऊपर शील्ड लगाया तो इसका क्या होगा, इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस क्या होगा, कम होगा, सिंपल सी बात है। तो ये लिख सकते हो the shield is connected to the ground portion of the electro electronic device to which cable is connected, जिसकी वजह से इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस कम हो जाता है। A properly grounded shield prevent signal from getting into or out of the cable. जब सिग्नल आपका बाहर से आ नहीं सकता और या आपका सिग्नल बाहर नहीं जा सकता, यानी कि आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस क्या होगा, कम होगा, यानी कि आपको दूसरे की आवाज़ सुनाई नहीं देगी सील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल में, ठीक है। अब इसके भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। कॉस्ट क्या होगा, सेम इसका जो ये क्या बोलते हैं ट्विस्टेड पेयर केबल है ऑलमोस्ट सेम होगा, सिर्फ यहाँ पे इसका जो ईएमआई होगा ये क्या होगा, देखो यहाँ पे ईएमआई लो होगा, बाकी एटेन्यूएशन होगा। All twisted pair cables have attenuation, this limit the length of the cable, 100 metres limit is most common, ठीक है। एटेन्यूएशन इसमें होगा क्योंकि ये क्या है, थोड़ा कम एक्सपेंसिव और लो बजट का केबल है, इसलिए ज़्यादा डिस्टेंस कवर नहीं कर पाएगा। जैसे कोएक्सियल केबल 500 मीटर कवर कर रहा था, लेकिन ये मैक्सिमम कितना 100 मीटर कवर कर सकता है, ठीक है। कैपेसिटी, इसकी कैपेसिटी यानी कि बैंडविड्थ, तो ये 500 एमबीपीएस का स्पीड मतलब कैपेसिटी है कि इतना कवर कर सकता है, इतना डेटा ट्रांसमिट कर सकता है। इंस्टॉलेशन के लिए देखो, इंस्टॉलेशन के लिए इसमें स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट नहीं होती, खुद से भी कर सकते हो। The cost of more than the coaxial और यूटीपी केबल, इसका कॉस्ट जो होता है कोएक्सियल और यूटीपी केबल से ज़्यादा होता है। सर कोएक्सियल केबल मेरे घर पे है, वेरी गुड, अब थोड़ा मेरे घर पे भी पहुंचा देना।
Okay, unshielded twisted pair cable में क्या होगा, कुछ नहीं, यहाँ पे शील्ड नहीं होगा, सिर्फ ट्विस्टेड पेयर केबल होगा और यहाँ पे प्लास्टिक का जैकेट लगा जिससे उसको डैमेज से प्रोटेक्शन होगा, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें अगर शील्ड नहीं है तो क्या होगा, इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस ज़्यादा होगा, ठीक है, नॉइस ज़्यादा इसमें होगा, ठीक है। तो इसको कहाँ पे यूज़ किया था, मोस्टली जो टेलीफोन सिस्टम आते थे ना पहले के, वहाँ पे यूज़ किया जाता था। UTP cable is available in five grade और फाइव, इसके भी पाँच कैटेगरीज होते हैं जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको आया तो ये आप शील्डेड और अनशील्डेड में मोस्टली डिफरेंस आता है, ठीक है, एग्जाम में वो डिफरेंस मैंने आगे दिया है। Alright, characteristics of unshielded twisted pair cable, ये भी सी सेम होगा, cheaper than any other cable, ये ऑब्वियसली एकदम चीपर रहेगा। इंस्टॉलेशन इजी टू इंस्टॉल रहेगा। कैपेसिटी इसका देखो शील्डेड का 500 एमबीपीएस था, लेकिन इसका क्या है 100 एमबीपीएस का स्पीड दे सकता है, ठीक है। एटेन्यूएशन ऑब्वियसली इसमें भी एटेन्यूएशन ज़्यादा होगा, ये भी क्या होगा 100 मीटर ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर पाएगा। ईएमआई इसमें ज़्यादा होगा क्योंकि इसमें शील्ड नहीं लगा। UTP cable does not have shield, hence it is more sensitive to EMI than the coaxial and STP cable. STP, STP मतलब shielded twisted pair cable. Using latest technology noise can be avoided. इसमें और भी नए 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 टेक्नोलॉजी जो आएंगे वो अगर ज्वाइन कर दोगे तो यहाँ पे नॉइस थोड़ा मोड़ा आप रिड्यूस कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने डिफरेंस डाल दिया है, ये आप पढ़ लेना, difference between UTP and STP, ठीक है। तो ये डिफरेंस है, जो डिफरेंस यहाँ पे मोस्टली है ना उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, कॉस्ट क्या है, उसके बाद बैंडविड्थ क्या है, उसके बाद ईएमआई क्या है, एटेन्यूएशन क्या है, उसके बेस पे यहाँ पे डिफरेंशिएट किया गया है, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट, फाइबर ऑप्टिकल केबल, ये सबका किंग है, ठीक है। इसमें ना इसमें ईएमआई होता है और इसका बैंडविड्थ भी सबसे ज़्यादा है और इसका एटेन्यूएशन भी सबसे कम होता है। तो बेस्ट केबल है ये फाइबर ऑप्टिकल केबल, जो अभी जियो फाइबर यूज़ करता है, ठीक है, जियो यूज़ करता है इसको, फाइबर ऑप्टिकल केबल को। Alright, the light wave can have can be, एक मिनट इसको दिखा देता हूँ मैं कैसा दिखता है। देखो फाइबर ऑप्टिकल केबल में क्या होता है ना, इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास नहीं होता, पहली चीज़ तो फाइबर ऑप्टिकल केबल में इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास नहीं होता, इसमें लाइट सिग्नल पास होता है। आप फाइबर ऑप्टिकल केबल को एक साइड से लाइट लाइट डालोगे ना, दूसरे साइड से वो लाइट निकलता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ दिखता है, देखो फाइबर ऑप्टिकल केबल या ऐसा कुछ है। तो इसमें देखो क्या होता है, एक फाइबर का कोर होता है जो प्लास्टिक और फाइबर को मिला के बनता है, ठीक है, ये फाइबर का कोर, उसके बाद क्लैडिंग होता है, ठीक है। क्लैडिंग क्या करता है, अगर यहाँ से जो यहाँ पे जो लाइट है ना वो बाहर आएगी ना, उसको वापस से ढकेल देता है इसके अंदर। तो क्लैडिंग क्या करता है, ये लाइट को ना बाहर जाने नहीं देता है, ठीक है। The light wave can be efficiently conducted through the transparent glass fiber cable known as fiber, known as optical fiber cable. Light wave can be efficiently, इसमें याद रखना बाकी जो केबल्स है उसके अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास होते थे, बट फाइबर ऑप्टिकल केबल में हम लोग क्या यूज करते हैं, लाइट वेव पास करते हैं, ठीक है।
The center conductor of this cable is a fibre that consist of highly refined glass और प्लास्टिक। जो ये बीच का ये क्या है, कंडक्टर है, जहाँ से आपका लाइट वेव पास होता है, ये किससे बनता है, प्लास्टिक और ग्लास से मिला के बनता है, ठीक है। It is design to transmit light signal with little loss. ये क्या करता है, लाइट सिग्नल्स को ट्रांसमिट करता है बहुत ही कम लॉस में, ठीक है। इसका एटेन्यूएशन और ईएमआई बहुत ही कम होता है। The fibre is coated with the cladding and gel that reflect signal back into the fibre to reduce the signal loss. देखो ये जो फाइबर कोर है इसको हम लोग क्लैडिंग से रैप करते हैं ताकि जो आपका सिग्नल है वो बाहर ना निकल पाए, ठीक है, और सिग्नल लॉस भी एकदम लेस हो। और इसके अंदर थोड़ा सा जेल होता है, ठीक है, जेल की वजह से भी क्या होगा, आपका लाइट क्या होगा, बाहर नहीं निकलता, जिससे लॉस, सिग्नल लॉस भी कम होता है। अब plastic sheet protect the fibre from damage. उसके ऊपर देखो प्लास्टिक शीट लगा दिया गया है जिससे आपका ये फाइबर ऑप्टिकल केबल डैमेज ना हो। एक और चीज़, जो फाइबर ऑप्टिकल केबल होता है वो ज़्यादा मोड़ नहीं सकते आप, थोड़ा भी मोड़ोगे टूट जाएगा, ठीक है। This cable can carry much information at a time, और ये केबल सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशन कैरी कर सकता है, ठीक है, यानी कि इसका बैंडविड्थ क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। The fibre optical cable use in optical transmission system, ये this cable है एक्सट्रीमली हाई बैंडविड्थ। जैसे कि मैंने बोला अगर बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेके जा रहा है तो ऑब्वियसली इसका बैंडविड्थ ज़्यादा होगा। इसलिए देखो जो, जो भी जियो फाइबर ये सब लगाता है, फाइबर, आ, वाई फाइबर वाला जो वाईफाई लगाते हैं उसका क्या होता है, जो एमबीपीएस होता है, स्पीड होता है, वो बढ़ जाता है, ठीक है। It has zero sensitivity to EMI. क्यों? क्योंकि इसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास ही नहीं हो रहा है, इसके अंदर लाइट सिग्नल पास होता है, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस किसमें होता है? जिसमें इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास होते हैं। ऑलराइट, ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर का भी ले लूंगा। फाइबर का कॉस्ट ज़्यादा होगा, यस, फाइबर ऑप्टिकल का कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, देखो उसी का कैरेक्टरिस्टिक देखने वाले हैं। The cost of fibre optical cable is more than that of the coaxial cable and twisted pair cable. सबसे ज़्यादा कॉस्ट होता है इसका, कोएक्सियल और ट्विस्टेड पेयर केबल से भी ज़्यादा कॉस्ट होता है फाइबर ऑप्टिकल केबल का। इंस्टॉलेशन, इसको आप खुद से इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसके लिए आपको स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट होती है इसको इंस्टॉल करने के लिए। ऑलराइट, इसको ऐसा दांत से छील के जैसे बाकी केबल करते हैं ना, नहीं कर सकते, क्योंकि इसके अंदर वो होता है ना, फाइबर होता है, तो फाइबर टूट जाता है थोड़ा भी करोगे। Every cable has a minimum bend radius, तो हर एक केबल का मैंने बोला ना थोड़ा भी ऐसा मोड़ोगे तो टूट जाएगा, तो इसका बेंड रेडियस बहुत ही कम होता है। Alright, they may get damage if bend sharply. Fibre optical cable can not be stretched, आप उसको खींच भी नहीं सकते, बेंड भी नहीं कर सकते ज़्यादा, नहीं तो टूट जाता है। ऑलराइट, कैपेसिटी तो एकदम हाई है। Fibre optical cable support, capacity मतलब bandwidth, support high data rates, ठीक है। देखो ये 2 लाख एमबीपीएस इवन विथ लॉन्ग रन, मतलब ज़्यादा दूर तक और two M B P S data ये क्या कर सकता है, एट ए टाइम भेज सकता है। Fibre optical cable can transmit hundred M B P S for several kilometre, मतलब बहुत लंबा तक ये हंड्रेड एम बी पी एस आराम से सेंड कर सकता है। एटेन्यूएशन, तो attenuation for fibre optical cable is much lower than the coaxial cable and twisted pair cable, क्योंकि इसमें लाइट सिग्नल जाती है तो बहुत कम रिड्यूस होता है, लाइक सिग्नल का स्ट्रेंथ बहुत ही कम रिड्यूस होता है। It can run to longer distance. E M I, E M I मैंने ऑलरेडी बताया कि आपका इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल जाता ही नहीं है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास नहीं होता है, इसलिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस रहेगा ही नहीं, जीरो रहता है, ठीक है। The data trans transfer in the fiber optical cable have high security as it cannot detected by the electromagnetic electric electronic wave dropping equipments, ठीक, ठीक है। तो इसमें सिक्योरिटी मतलब आप जो डेटा ट्रांसफर कर रहे हो वो भी मतलब कोई निकाल नहीं सकता, कोई चोरी नहीं कर सकता, ठीक है। Thanks sir, आपकी वजह से I got great marks in C S twelfth, now I am in D G D J S C O Mumbai. Awesome awesome, congratulation. Compare any four attributes of UTP and fibre optical cable. तो ये डिफरेंस है, आई होप आप पढ़ सकते हो, इसको मुझे वापस बताने की जरूरत नहीं है। मैंने बताया आपको जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके बेसिस पे ही आपको डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है। ऑलराइट, तो next is compare the characteristics of fibre optical and coaxial cable. ये आप भी कंपेयर, इसको भी कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। ये सारे देखो कंपैरिजन जरूर पढ़ के जाना, क्योंकि एग्जाम में मोस्टली कंपैरिजन ही देता है, ठीक है। तो ये कंपैरिजन पढ़ के जाना, जो मैंने पढ़ा है वही सारी चीज़ें हैं इसमें। Compare the coaxial cable with the twisted pair cable, हर एक के साथ कंपैरिजन मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये नोट्स मैं Telegram पे डाल दूंगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, ठीक है। Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो इसलिए फटाफट। ऑलराइट, तो फटाफट चैट में बता दो कि तुमको समझ में आया कि नहीं आया, फटाफट चैट में बता दो, ठीक है। केबल मीडिया में हम लोगों ने क्या पढ़ा, कोएक्सियल केबल पढ़ा, फील्डेड ट्विस्टेड केबल पढ़ा, उसमें भी एस टी पी यू टी पी पढ़ा, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोगों ने फाइबर ऑप्टिकल केबल पढ़ा। अब उसके बाद ये हम लोगों ने वायर्ड मीडिया पढ़ा, वायर वाले। अब हम लोग पढ़ेंगे वायरलेस मीडिया, ठीक है। वायरलेस में क्या आता है, लैन वैन आपने सुना रहेगा। वायरलेस में क्या आता है, लैन और वैन, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कभी किसी जगह पे जैसे कि केबल आप नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है, उस जगह पे हम लोग यूज़ करते हैं वायरलेस मीडिया। और मोस्टली अभी क्या होता है, लोग वायरलेस मीडिया पसंद कर रहे हैं, जैसे वाईफाई हो गया। ऑलराइट, या आपका मोबाइल हो गया तो मोबाइल में तो आप हर जगह वायर उसमें डाल के इधर उधर घूम नहीं सकते, राइट। इसलिए उसमें मोस्टली आप क्या करते हो, वायरलेस मीडिया यूज़ करते हो, ठीक है। Paper will be tough for this year, नहीं मोस्टली इतना टफ तो नहीं आएगा, आप पढ़ के जाओगे तो टफ नहीं आएगा, one shot पढ़ लो आपको ईजी जाएगा। Alright, next is wireless media. Wireless media में क्या आता है, wireless communication has extraordinary convenience, obviously क्यों, क्योंकि उसमें वायर नहीं होता है तो आप कहीं भी कभी भी यूज कर सकते हो। Not all networks are connected with the cabling, some networks, some networks are wireless, ठीक है। The technology is expanding to offer better option for wireless network, this is true. मतलब जितना ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस होते जा रहा है उतना वायरलेस नेटवर्क का डिमांड बढ़ते जा रहा है, right. There are three basic types of wireless network. पहला है आपका wireless LAN, one or more wireless network जिसको बोलेंगे, ठीक है। लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। फिर इसका एक्सटेंडेड लैन, अब wireless connection between two LANs, यानी कि दो या दो से ज़्यादा लैंस को आप कनेक्ट कर दोगे तो उसको बोलेंगे वायरलेस लैन, ठीक है, एक्सटेंडेड लैन बोल सकते हो। फिर mobile computing, a mobile machine connecting to home network, जैसे मोबाइल लेके आप कहीं पे भी घूम रहे हो, क्या आप वायर कनेक्ट करके अपना वाईफाई कनेक्ट कर सकते हो? नहीं, ठीक है, कनेक्ट कर सकते हो। वाई वाईफाई के लिए आपको वायर की जरूरत पड़ती है? नहीं पड़ती, राइट। इंटरनेट के लिए आपको वायर की जरूरत पड़ती है? नहीं पड़ती है। तो वो क्या है, wireless media, right. Wireless media के थ्रू आप क्या करते हो, व्हाट्सएप पे चैट करते हो, डेटा सेंड करते हो, इमेज सेंड करते हो। Alright, next is wireless network are useful in the following situation. कौन कौन सा सिचुएशन, ये आप खुद से भी लिख सकते हो, राइट। जैसे कि space where cabling is impossible, जहाँ पे केबलिंग नहीं कर सकते, जैसे कि लॉबीज हो गया, पुरानी बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पे केबलिंग थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि उसमें तोड़ फोड़ करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, राइट। तो उस केस में आप वायरलेस यूज़ कर लो। People who move around a lot in the work area, जो ज़्यादा एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, एक स्टेट से दूसरी जगह जाते हैं, जैसे डॉक्टर हो गए, एडमिनिस्ट्रेटर या जो भी है, ठीक है, काम के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो उनको वो बार बार केबल लगवाएंगे तो उनको महंगा पड़ेगा, तो वो क्या करते हैं, वाईफाई ऐसी चीज़ें यूज़ कर लेते हैं। Temporary installation to set temporary network that will be relocate soon, ठीक है, जैसे कि आप बार बार रिलोकेट हो रहे हो, एक दो दिन के लिए कहीं आए हो फिर इसका जा रहे हो, तो वहाँ पे क्या करते हो आप, वायरलेस यूज़ करते हो, right. Satellite office, ship in ships in ocean, teams in remote field that need to be connected to a main office, ठीक है, ये सब जगह पे जैसे सैटेलाइट हो गया, शिप्स हो गया, ठीक है, या फिर आपका जो टीम है वो रिमोट एरिया में है, तो उनसे आप क्या कर सकते हो, वाईफाई के थ्रू, वायरलेस मीडिया के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। Alright sir, chapter three and four नहीं करने, देखो बाकी चैप्टर कर लो, थ्री एंड फोर लास्ट के लिए रखो, अगर टाइम बचता है तो वो भी कर लो, ठीक है, मैं नहीं बोलूँगा नहीं करना है, बट टाइम बचता है तो करो, क्योंकि उसमें से ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन नहीं आते हैं, जो भी आते हैं वो भी ऑप्शनल में आते हैं, ठीक है, तो वो ऑप्शन में आपको मिल जाता है। अगर आपने तीन चैप्टर अच्छे से किया तो ऑप्शन में आपको मिल जाता है, ठीक है, वो आप छोड़ सकते हो।
अब difference between WAN and LAN, ये आपको एग्जाम में आता है इसलिए मैंने यहाँ पे डाल दिया। वैन और लैन में डिफरेंस पूछता है कभी कभी। तो देखो अब वैन मतलब क्या होता है, वैन मतलब वाइड एरिया नेटवर्क, डब्ल्यू मतलब वाइड, ए मतलब एरिया, एन मतलब नेटवर्क, लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। वाइड अब देखो इसका नाम ही क्या है, वाइड एरिया नेटवर्क। वाइड मतलब बहुत बड़ा एरिया कवर करता रहेगा, इसलिए वाइड एरिया नेटवर्क। लैन मतलब ये क्या, लोकल कोई एरिया कवर करता रहेगा, इसलिए इसको बोला गया है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। आईएमपी क्वेश्चन का पीडीएफ, ठीक है, मैं ग्रुप में सेंड कर दूंगा, ठीक है, Telegram ग्रुप में सेंड कर दूंगा, वैसे सेंड किया था वापस सेंड कर दूंगा। Alright, a WAN is the interconnection of LAN और मैन। मैन मतलब मैन, मैन और लैन देखो ऑलमोस्ट सेम हो सकते हैं, आप इसको बोल सकते हो, ठीक है। Be located entirely within a state, country और अराउंड द वर्ल्ड। मतलब क्या होता है, जो वैन होता है वो किसका होता है, कॉम्बिनेशन होता है, लैन और मैन का कॉम्बिनेशन बोल सकते हो। मतलब मल्टीपल जो लैन होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, उसका कॉम्बिनेशन से बनता है आपका वैन। यानी कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट को कनेक्ट करना, ठीक है, या फिर आपकी बहुत सारी बिल्डिंग्स है जिसके अंदर लोकल एरिया नेटवर्क है, उसको फिर बहुत सारी एरिया मतलब एरिया को मिला के आपका बनता है वैन। लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क, मतलब group of computer interconnected with the small area such as room, buildings और कैंपस। फॉर एग्जांपल आपका कॉलेज ले लो, कॉलेज के जो कॉलेज में जो कंप्यूटर्स होते हैं किससे, किसके थ्रू कनेक्टेड होते हैं, लैन के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। ऑलराइट, और सपोज वैन के लिए हम लोग एग्जांपल लेते हैं बैंक, ठीक है, तो बैंक के भी क्या होते हैं, बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, ठीक है, हर एक अलग अलग स्टेट में ब्रांचेस होते हैं, तो सारे स्टेट के कंप्यूटर्स को क्या करना पड़ता है, कनेक्ट करना पड़ता है। तो उस केस में हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, वैन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Data transfer rate is comparatively slower such as kilobytes ten million bits per second. इसमें डेटा ट्रांसफर रेट वैन में क्या होता है, स्लो होता है। क्यों स्लो होता है, क्योंकि इसको डेटा जो होता है लॉन्ग डिस्टेंस पे भेजना पड़ता है, ठीक है। वैन मतलब वाइड एरिया, मतलब बहुत लंबा डिस्टेंस पे जब डेटा भेजना होता है तो क्या होता है, डेटा कम रेट से जाता है। लेकिन अगर लैन है, मतलब सिर्फ आपका कॉलेज का बिल्डिंग है, उसमें सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं, तो आपको क्या करना है, लोकल में ही डेटा भेजना है। तो जब डेटा लोकल में भेजना है तो क्या होगा, वो कंपेरेटिव फास्ट जाएगा, right. Data transfer speed is comparatively high such as thousand bits per second, ठीक है। इन वैन लिंक्स में, लिंक्स में be establish by using telephone cables और माइक्रोवेव टावर्स और सैटेलाइट, ठीक है। जो वैन होता है ना, इसमें आप टेलीफोन केबल्स यूज़ कर सकते हो या माइक्रोवेव टावर्स या सैटेलाइट का यूज़ कर सकते हैं, करके एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन लैन में क्या होगा, एक ही बिल्डिंग है तो क्या करना है आपको, कोएक्सियल केबल या दूसरा केबल यूज़ करके आप सारे डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। In this network short circuit errors, noise error, atmospheric error are high higher than any other network. यानी कि क्या होता है, अब देखो आप क्या कर रहे हो यहाँ पे अलग अलग वे से कनेक्ट कर रहे हो, टेलीफोन केबल या फिर माइक्रोवेव टावर्स या सैटेलाइट। अब और इसको क्या करना है आपको लॉन्ग डिस्टेंस पे कनेक्ट करना है। तो जब आपको क्या करना है लॉन्ग डिस्टेंस पे कनेक्शन करना और अलग अलग वे से कनेक्शन करना है, ठीक है। उस केस में यहाँ पे शॉर्ट सर्किट का होने का चांसेस है, नॉइस एरर आने का चांसेस है, या फिर कहीं एटमॉस्फेयर ख़राब हो गया, उस केस में भी यहाँ पे क्या होगा प्रॉपर प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या है लाइन में एक ही बिल्डिंग है, ठीक है, तो एक ही बिल्डिंग में शॉर्ट सर्किट एरर्स या फिर नॉइस एरर या एटमॉस्फेरिक इश्यूज होने के बहुत कम चांसेस होते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत ही शॉर्ट डिस्टेंस पे डेटा आपको भेजना है। Alright, for example bank which includes its branches, branch offices and ATMs. WAN के लिए हम लोग एग्जांपल ले सकते हैं बैंक, बैंक के जो ब्रांचेस होते हैं अलग अलग स्टेट में होते हैं, ठीक है, अलग अलग कंट्री में भी हो सकते हैं, तो उस केस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं वैन। और लैन मतलब आपका कॉलेज का building, computer lab in a college, ठीक है। ये हो गया आपका डिफरेंस वैन और लैन में। Okay, LAN wireless transmission methods, ये देखो infrared, laser, narrow band radio, micro microwave, ये एग्जाम में वैसे आता नहीं है, फिर भी मैंने मेंशन कर दिया, अगर आपको टाइम मिले तो पढ़ लेना। शॉर्टकट में बता दूं, इंफ्रारेड रे जो होता है अपने टीवी रिमोट में यूज़ करते हो, ठीक है, टीवी रिमोट में अपने अपने टीवी का चैनल चेंज करने के लिए यूज़ करते हो। लेजर्स, लेज़र सिग्नल्स होते हैं, आप देखोगे तो यहाँ पे क्या करना पड़ता है, जब लेज़र सिग्नल भेजा जाता है तो आपका जो रिसीवर और ट्रांसमीटर वो क्या होना चाहिए, सेम लाइन में होना चाहिए, तभी आप क्या कर सकते हो, डेटा ट्रांसमिट कर सकते हो। The laser transmission, laser rays are used, this receive and transmit transmitter are in straight of sight. Straight of sight मतलब एक लाइन में होना चाहिए, ठीक है, जो ट्रांसमीटर और रिसीवर है दोनों एक लाइन में होना चाहिए। This can be use for LAN and WAN WAN transmission. ये मोस्टली एग्जाम में नहीं आता है, फिर भी मैंने डाल दिया क्योंकि आपके सिलेबस में, अगर आपको टाइम मिले तो पढ़ लेना। नैरो बैंड रेडियो, रेडियो मतलब रेडियो वेव्स आप यूज़ कर सकते हो डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए, ठीक है, या फिर उसके बाद माइक्रोवेव्स, ठीक है। अब इसमें भी दो टाइप होते हैं, टेरेस्ट्रियल होता है और एक सैटेलाइट होता है, ठीक है। In terrestrial microwave communication the transmitter and the receiver are earth based, यानी कि अर्थ पे होते हैं, ठीक है। ट्रांसमीटर और रिसीवर क्या होता है, अर्थ पे होते हैं। लेकिन सैटेलाइट में क्या होता है, आप सैटेलाइट के थ्रू क्या करते हो, डेटा को ट्रांसमिट करते हो। Telephone telephone relay towers are use this type of communication. In satellite microsystem satellites are two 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 three zero zero miles above the earth, ठीक है, इतना ऊपर मतलब आपको क्या करना है, डेटा ट्रांसमिट करना, फिर सैटेलाइट के थ्रू वापस डेटा को भेजा जाता है नीचे। ऑलराइट, सो ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं था, इसलिए मैंने थोड़ा शॉर्टकट में ले लिया है। इंपॉर्टेंट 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 टॉपिक जो है ना, मैं फटाफट कवर कर देता हूँ ताकि आप लोग पढ़ाई कर सको, जो एग्जाम में मोस्टली आता है। तो वायरलेस मीडिया, आई होप आपको ये समझ में आ गया, वायरलेस नेटवर्क क्या क्या होता है, वैन और लैन। नेक्स्ट है नेटवर्क टोपोलॉजी एंड कैटेगरीज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने एग्जाम में देखोगे तो ये आप एग्जाम के पेपर देखोगे तो उसके अंदर आता ही आता है नेटवर्क टोपोलॉजी, ये ये टॉपिक, ठीक है।
कितना टाइम हो गया? Alright, network topology and categories, almost एक घंटा हो गया। सर सी एस पेपर वन का भी लोगे क्या? जी हाँ, सी एस पेपर वन का भी आएगा। Sir can we write in our own words even if the information is correct though but not from book? Yes, मैंने पहले इस चैप्टर स्टार्ट करने से पहले ही बोला था आपको कि इस चैप्टर को या कोई भी चैप्टर जो थियरी का है उसको सिर्फ आपको समझना है, फिर अपने वर्ड में लिखना है। जरूरी नहीं पूरा जो वर्ड टू वर्ड मैंने स्लाइड में दिया है, आपके बुक में दिया है, वही लिखना है, ठीक है। आप अपने वर्ड में सिर्फ टॉपिक समझ लो और उसको डिस्क्राइब करो। ऑलराइट, चलो next, network topology and categories. Topology refer to the way in which network of computer is connected. Topology basically अगर मैं ऐसे बताऊं, ठीक है, तो टोपोलॉजी मतलब आपके जो कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, कभी-कभी क्या होता है मल्टीपल कंप्यूटर्स होते हैं जो कनेक्टेड रहते हैं, लेकिन वो कौन से वे से कनेक्ट हैं, क्या वो राउंड में कनेक्टेड है, क्या वो मतलब एक बीच में कोई सिस्टम है उससे कनेक्टेड है, वहाँ से डेटा ट्रांसमिट हो रहा है, उसको बोलते हैं टोपोलॉजी। मतलब किस वे में आपके जो नेटवर्क में कंप्यूटर्स हैं वो कनेक्टेड है, उसको बोलते हैं topology. That's it. Topology, topology refer to the way in which network of computers connected, ठीक है। Topology define the arrangement of nodes, cables and connectivity devices that make up the network. Network मतलब आपको पता है कि आप डेटा कैसे ट्रांसमिट कर रहे हो, ठीक है। अब डेटा ट्रांसमिट करने के लिए आपको कुछ तो डिवाइस चाहिए, उसको बोला गया है नोड्स। नोड मतलब कोई भी सिस्टम हो सकता है, मोबाइल, ओके, लैपटॉप, ठीक है। और उनको किससे कनेक्ट किया गया, केबल या फिर वायरलेस मीडिया से भी कनेक्ट कर सकते हैं, ओके। अब ये सारी चीज़ें जैसे कि लैपटॉप, कंप्यूटर्स कैसे एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, उसको बोलते हैं टोपोलॉजी। ऑलराइट, इसमें भी दो टाइप्स हो सकते हैं, एक होता है फिजिकल टोपोलॉजी और दूसरा हो सकता है लॉजिकल टोपोलॉजी। ऑलराइट, तो देखते हैं पहला फिजिकल टोपोलॉजी। फिजिकल टोपोलॉजी में यानी कि आपके जो, आपके जो सिस्टम्स होते हैं, आपके जो कंप्यूटर्स होते हैं, वो एक्चुअली उस तरीके से अरेंज किए होते हैं। जैसे कि राउंड में अगर अरेंज किया तो उसको बोलेंगे रिंग टोपोलॉजी, ठीक है। अगर आपके सिस्टम दस, दस कंप्यूटर्स ऐसा राउंड में अरेंज किया और राउंड में वो सारे कनेक्टेड हैं तो उसको बोलेंगे रिंग टो, उसको बोलेंगे रिंग टोपोलॉजी, ठीक है। फिजिकली वो एक्चुअली वैसे ही कनेक्टेड है। तो देखो, describe the actual layout of the network transmission media, it defines the way of the network look. जैसा वो दिख रहा है एक्चुअली फिजिकली वैसा ही रहेगा भी, ठीक है। लॉजिकल में क्या होगा, लॉजिकल में आपका जो डेटा है वो उस तरीके से ट्रांसमिट हो रहा है, लेकिन आपका जो कंप्यूटर्स है वो ऐसा राउंड में रखे नहीं गए, ठीक है।
हो सकता है आपके कंप्यूटर्स क्या है, स्ट्रेट लाइन में रखे गए हैं, लेकिन आपका जो डेटा है वो ऐसा पहले राउंड में ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, यानी कि पहला दूसरा तीसरा चौथा, फिर उसके बाद लास्ट, लास्ट डेटा लास्ट के पास जाने के बाद, लास्ट कंप्यूटर के पास जाने के बाद वापस से पहले के पास आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, मतलब वो राउंड में डेटा ट्रांसमिट कर रहा है। तो ये क्या हो गया, आपका जो सिस्टम है वो रखा तो स्ट्रेट गया है, यानी कि फिजिकली वो स्ट्रेट है, बट डेटा जो है लॉजिकली वो क्या हो रहा है, राउंड में ट्रांसमिट हो रहा है, इसलिए उसको बोलते हैं logical topology. Logical topology describe the logical path, मतलब कौन से पाथ में वो सिग्नल ट्रेवल कर रहा है। Signal follow as it passes among the network nodes, it define the data passes among the node, ठीक है, जिसको बोलेंगे लॉजिकल टोपोलॉजी, यानी कौन से पाथ से डेटा ट्रैवल कर रहा है उसको बोलेंगे लॉजिकल। फिजिकल मतलब एक्चुअली आपके जो डिवाइसेस है वो उस, उस टोपोलॉजी में रखे गए हैं। जैसे अलग-अलग टोपोलॉजी होता है, रिंग होता है, ठीक है, बस टोपोलॉजी होती है। बस टोपोलॉजी में सारे सिस्टम एक लाइन में होते हैं, रिंग में क्या होता है, एक ऐसा रिंग में राउंड में होते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो the physical and logical topology, uh, can take several forms, अलग-अलग फॉर्म्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी और एक स्टार टोपोलॉजी और इसके बाद मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी जो होगा ना, ये सबका मिक्सर होगा, राइट। Operating System का one shot कब होने वाला है सर, प्लीज आंसर। हो जाएगा उसका, देखो मैं ट्राई करूंगा 10 या 11 के पहले उसका भी, मतलब 10 या 11 के पहले तुम्हारा पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों खत्म हो जाए, ऑलराइट, ताकि आपको एक दो दिन और मिले प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है। तो अलग-अलग टोपोलॉजी है, जैसे कि बस टोपोलॉजी है, रिंग टोपोलॉजी है, स्टार टोपोलॉजी, मेश टोपोलॉजी। कुछ नहीं है, बहुत ही ईजी है, ज़्यादा इसको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस मतलब स्ट्रेट लाइन में आपके सिस्टम कनेक्टेड रहेंगे, रिंग मतलब आपके जो सिस्टम रहेंगे वो क्या होंगे, एक राउंड में कनेक्टेड होंगे। स्टार मतलब एक नीचे बीच में हब होगा, ठीक है, बीच में कोई सिस्टम होगा जहाँ से आपके सारे, अ, सिस्टम्स कनेक्टेड होंगे। उसके बाद मेश मतलब सबका मिक्सर, ठीक है, रिंग बस स्टार सबका मिक्सर होगा, ठीक है। तो पहला देखते हैं बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में जैसे मैंने बताया, देखो सारे सिस्टम एक लाइन में कनेक्ट, यानी कि यहाँ पे एक बस होगा, बस मतलब एक वायर होगा जिसके थ्रू सारे सिस्टम कनेक्टेड है, that's it, alright. In bus physical topology all the devices are connected to a common shared cable called the backbone of the network, ठीक है। बस टोपोलॉजी में क्या होगा, एक कॉमन केबल होगा जिससे सारे आपके डिवाइसेस, सारे सिस्टम्स कनेक्टेड होंगे एक दूसरे के साथ, ऑलराइट, जिसको बोलेंगे बैकबोन केबल्स, बोल, इसको, इसको दूसरा नाम दे दिया गया है backbone cable, alright. The bus is available for each node to send its data to each and every computer node, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको डेटा सपोज इस ये पीसी से यहाँ पे भेजना है तो क्या होगा, आपको इस बस के थ्रू ही भेजना पड़ेगा। अगर यहाँ से वापस यहाँ भेजना है तो यहाँ से वापस यहाँ भेजना है, तो ये सब डेटा कहाँ से थ्रू जाएगा, ये इस बस के थ्रू जाएगा, जिसको हम बोलेंगे बैकबोन केबल ही बोल सकते हो, ठीक है।
Most of the buses transmit signal in both the direction and on backbone cable and hence all workstation are able to receive signal. यानी कि बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि आप डेटा भेज भी सकते हो और डेटा रिसीव भी कर सकते हो, किसके थ्रू, इस बैकबोन केबल या फिर इस बस के थ्रू, जिसको बोलेंगे एक कॉमन केबल, शेयर्ड केबल रहता है, ठीक है। But some buses are unidirection and data is transmitted only in one direction of the backbone cable. लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कुछ बसेस क्या होता है यूनिडायरेक्शन होती है, यानी कि एक ही डायरेक्शन में आप डेटा सिर्फ भेज सकते हैं। यानी कि अगर यहाँ पे डेटा इस इधर से इधर जा रही है, सिर्फ यहाँ से इधर आएगा, या आप यहाँ से वापस डेटा को इधर भेज नहीं सकते, ठीक है। सिर्फ ये क्या करेगा, भेजेगा और ये रिसीव करेगा, तो इसको बोलेंगे यूनी डायरेक्शन, यानी कि एक ही डायरेक्शन में डेटा को आप भेज सकते हो। ऑलराइट, ये हो गया आपका bus topology. Hence only downstream devices can receive signals, यानी कि जो नीचे के यहाँ से डाउनस्ट्रीम मतलब इसके बाद के जो डिवाइसेस होंगे वो सिर्फ क्या करेंगे, डेटा या सिग्नल्स को रिसीव करेंगे, वो सेंड नहीं कर पाएँगे। मतलब इसको अगर ये वाले पीसी को इस डेटा भेजना है इधर से इधर तो नहीं भेज सकते क्योंकि वो यूनि डायरेक्शन है, ठीक है। Alright, so bus topology, a backbone cable carries transmission message along the cable. A message arrive at a workstation, it checks whether the destination address matches to the matches to its own or not. Okay, if not, it does not, it does no more and the message goes to the next workstation. इसका मतलब देखो सिंपल सा है, सपोज मैंने इस पीसी से, मुझे क्या करना है, इस पीसी से डेटा को यहाँ पे भेजना है, ठीक है। तो जब डेटा को आप भेजोगे तो उसके अंदर क्या होगा, डेस्टिनेशन जहाँ पे डेटा को पहुँचना है, मतलब इस सर्वर का क्या होगा, उसके पास एड्रेस होगा। उस मैसेज के अंदर आप क्या कर, कर दोगे, अटैच कर दोगे एड्रेस कि मुझे इस डेटा को यहाँ पे भेजना है। तो पहले आएगा, हर एक जो पीसी है ना उसका एक एड्रेस है। सपोज इस पीसी से मैंने डेटा भेजा, यहाँ पे आएगा, चेक करेगा क्या वो जो एड्रेस अटैच है मैसेज के साथ वो इसके साथ मैच हो रहा है, नहीं हो रहा, तो यहाँ पे नहीं आएगा। फिर बोलेगा क्या यहाँ पे इसके साथ मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। क्या इसके साथ मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। इसके साथ मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। ओह, इसके साथ मैच हो रहा है, तो डेटा यहाँ पे इसके पास फिर पहुँच जाएगा। ऑलराइट, तो इसका मतलब यही है, the message arrive at a workstation, it check whether the destination address matches to its own और नॉट, ठीक है। चेक करता है कि जो डेस्टिनेशन एड्रेस है वो मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, अगर नहीं कर रहा है तो आगे बढ़ जाएगा नेक्स्ट वर्क स्टेशन की तरफ, ठीक है। The commonly used implementation of bus topology is Ethernet at 10 Mbps, ठीक है। मोस्टली जो ईथरनेट केबल्स होते हैं वहां पे ये यूज होता है, कौन सा, बस टोपोलॉजी।
आईटी कब से होगा? देखो आईटी के लिए थोड़ा टाइम है तो आईटी का हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। एडवांटेजेस ऑफ बस टोपोलॉजी, तो क्या क्या एडवांटेजेस है? अब bus system is much faster, क्योंकि यहाँ पे क्या करना है आपको, सिर्फ बस के थ्रू डेटा को ट्रांसमिट करना है। अब bus topology can be extended with the sub branches to form another topology, यानी कि आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे इसके, इसके बाद एक अलग वायर डाल के अलग से क्या करते हो, अलग टोपोलॉजी बना सकते हो अपना, ठीक है, अलग से सारे सिस्टम को अरेंज कर सकते हो। मतलब आप बस टोपोलॉजी को एक्सटेंड कर सकते हो और नया टोपोलॉजी बना सकते हो, रिंग टोपोलॉजी, ठीक है, या फिर मेश टोपोलॉजी अलग से बना सकते हो आप। Breakdown of any failure node does not affect other nodes communication, ठीक है। अगर सपोज कोई भी एक पीसी ब्रेकडाउन हो गया, कोई भी एक सिस्टम ब्रेकडाउन हो गया, तो क्या मतलब आप डेटा को ट्रांसमिट नहीं कर सकते? कर सकते हो, क्योंकि आपको डेटा किसी सिस्टम के थ्रू नहीं भेजना है, आपको डेटा किसके थ्रू भेजना है, बस के थ्रू भेजना है यहाँ पे, ठीक है। आपका जो बस है यानी कि वो जो केबल है, अगर वो फेल हो गया, वो कहीं से कट गया, तो आप डेटा नहीं भेज सकते। लेकिन वो बस मोस्टली क्या होगा, केबल तो खराब नहीं होगा जल्दी, मोस्टली सिस्टम क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है या खराब हो जाता है, ठीक है। Bus topology is widely use in LAN network, जैसे हम लोगों ने बोला कि वहाँ पे किसमें यूज होता है, इथरनेट केबल्स के लिए यूज होता है कौन सा, बस टोपोलॉजी। उसके बाद आता है रिंग टोपोलॉजी। रिंग टोपोलॉजी में यहाँ पे देखो डायग्राम में ही आपको देख के समझ में आ रहा होगा कि क्या है। रिंग टोपोलॉजी में आपका जो ये सिस्टम्स होते हैं वो क्या होंगे, रिंग में ऐसे कनेक्टेड होते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, टोकन यूज होता है। अगर आपको डेटा पास करना है, ठीक है, अगर आपको डेटा पास करना है तो यहाँ पे आपको यूज करना पड़ेगा टोकन, यानी कि जिसके पास टोकन रहेगा वही डेटा भेज सकता है। फॉर एग्जाम्पल ये, ये वाले पीसी से मुझे डेटा भेजना है यहाँ पे, तो इस, इस पीसी के पास टोकन होगा, वो क्या करेगा, यहाँ से डेटा भेजेगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अगर इस पीसी को टोकन, सॉरी, इस पीसी को डेटा भेजना है तो इसको टोकन का वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, टोकन पास करेगा इस पीसी के पास और फिर इसके बाद ये डेटा ट्रांसमिट कर सकता है। अदरवाइज क्या होगा, सब डेटा ट्रांसमिट करेंगे एक साथ, ठीक है, तो प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए जिसके पास टोकन होगा ना वही डेटा ट्रांसमिट कर सकता है। हम लोग पढ़ने वाले हैं टोकन पासिंग, ठीक है, एक्सेस मेथड्स में पढ़ने वाले हैं टोकन पासिंग क्या होता है। Ring topologies are wired in circle, ठीक है, एक सर्कल में क्या करते हैं, वायर कर देते हैं इसको। Each node is connected to a neighbour, okay, neighbours on either side and data transmit along the ring is one direction only. यानी कि आप क्या कर सकते हो, यहाँ से डेटा ऐसे नहीं भेज सकते, एक ही डायरेक्शन में डेटा, अगर ऐसे भेज रहे हो तो इसी डायरेक्शन में आपको डेटा भेजना है, ठीक है। पता चला कि आप डेटा यहाँ से भेज रहे हो, ये वाला डेटा इस साइड से भेज रहा है, तो ऐसा नहीं कर सकते, एक ही डायरेक्शन में आपको डेटा भेजना है। इसके अंदर रिंग टोपोलॉजी के अंदर each device incorporates a receiver and a transmit, transmitter and server as a repeaters that passes the signal on to the next device in the ring. Simple सा देखो क्या बोला है, each device incorporates a receiver and a transmitter, मतलब हर एक डिवाइस जो है ना रिसीवर और ट्रांसमीटर दोनों काम करता है। आर मतलब यहाँ पे रिसीवर, टी मतलब ट्रांसमीटर, ठीक है। हर एक डिवाइस जो होता है वो रिसीवर और ट्रांसमीटर दोनों काम करते हैं, यानी कि वो डेटा सेंड भी कर सकता है, ट्रांसमिट भी कर सकता है और डेटा रिसीव भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन डेटा ट्रांसमिट कौन कर सकता है, जिसके पास टोकन होगा वही डेटा ट्रांसमिट कर सकता है, ठीक है। मतलब एट ए टाइम एक ही पीसी यहाँ पे डेटा ट्रांसमिट कर सकता है। Ring topology are suited for network that uses token passing access methods. Token passing access, access method में हम लोग पढ़ने वाले टोकन पासिंग होता क्या है, ठीक है। टोकन पासिंग सिंपल सा यहाँ पे समझ लो, जिसके पास टोकन होगा वही डेटा सेंड कर सकता है, अदरवाइज और कोई नहीं कर सकता। Can we get the notes? Notes yes, Telegram group, group join कर लो, वहां पे सारे नोट्स मैं बताया आपको भेजे जाएंगे। The token passes around the ring and the only node that hold the token can transmit data. जैसे मैंने बताया, token passes around the ring, ring ये रिंग के अंदर क्या होता है, टोकन पास होते रहता है, जिसके बाद टोकन आया वो डेटा भेज सकता है, ठीक है। This topology is always always implemented as a logical topology, ठीक है। ये टोपोलॉजी को हम लोग as a logical topology implement करते हैं, यानी कि ये आपको फिजिकली सारे जो ये आपके कंप्यूटर से वो ऐसे राउंड में नहीं रखे जाते हैं, राउंड में ऐसे कनेक्ट नहीं किए जाते हैं। सिर्फ यहाँ पे क्या होता है, आपका जो डेटा है वो ऐसा रिंग में ट्रांसमिट होता है, ठीक है। हो सकता है आपके पीसेस एक लाइन में हो, लेकिन आपका डेटा जो है वो क्या होगा, एज अ रिंग फॉर्मेट में क्या होगा, ट्रांसमिट होगा। Alright, in token ring network the topology is physical, physic in token ring network the topology is physical, physically a star topology, but the logical topology is a ring topology, ठीक है। जो टोकन रिंग नेटवर्क होता है, यानी कि जब आप टोकन, टोकन के थ्रू ये डेटा को पास कर सकते हो, जो टोपोलॉजी होता है इस फिजिकल, मतलब फिजिकली स्टार टोपोलॉजी, अगर इसको बोलेंगे फिजिकली क्या बोलेंगे, अगर फिजिकली बोलेंगे तो इसको फिजिकली स्टार टोपोलॉजी बोलेंगे, लेकिन लॉजिकल टोपोलॉजी में ये रिंग टोपोलॉजी होते हैं, ठीक है। मतलब फिजिकली अगर आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, वो एक स्टार टोपोलॉजी दिखेगा, बट वो लॉजिकली जो डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं वो किसमें कर रहे हैं, रिंग में कर रहे हैं, रिंग टोपोलॉजी में कर रहे हैं, ठीक है। The commonly used implementation for ring topology is token ring 4 to 16 Mbps, मतलब डेटा ये क्या करता है, ट्रांसमिट कर सकता है, ठीक है। अब इसके एडवांटेजेस क्या हैं, cable failure effect limited users, ठीक है। अगर बीच में केबल फेल हो गया तो क्या होगा, आप, आप डेटा ट्रांसमिट नहीं कर सकते, नहीं कर सकते क्योंकि आप एक ही डायरेक्शन में डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं, वो भी गोल गोल, ठीक है। बीच में से अगर यहाँ पे कट गया तो क्या होगा, आप डेटा ट्रांसमिट कर सकते हो नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, एक चीज आप देखोगे, केबल अगर फेल हो गया बीच में, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, लिमिटेड यूजर को इफेक्ट होगा, यानी कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से तो डेटा ट्रांसमिट होगा ही होगा, ठीक है, बट यहाँ से यहाँ नहीं ट्रांसमिट होगा। तो बट मतलब मोस्टली यहाँ पे लिमिटेड यूजर्स को क्या होगा आपका, ये क्या होगा, इफेक्ट होगा। Each node has a equal access speed at to the ring, मतलब हर एक नोड को इक्वली एक्सेस मिलेगा, क्योंकि वो क्या होगा, यहाँ पे होगा टोकन होगा। यहाँ ऐसा नहीं कि भाई कोई भी कभी भी उठ के डेटा ट्रांसमिशन करने लगे, नहीं, जिसके बाद टोकन रहेगा वही ट्रांसमिट कर सकता है, ठीक है। Equal access for all user.
डिसएडवांटेज क्या है? Costly wiring is required for ring topology, यानी कि इसमें क्या होता है, लॉजिकल होता है, ठीक है, इसलिए क्या होगा, ये इसमें पूरा आपको राउंड राउंड क्या होगा, कनेक्शन करना पड़ेगा, इसलिए कॉस्टली होता है थोड़ा। एक्सपेंसिव एडेप्टर का एडेप्टर कार्ड्स लगते हैं इसके अंदर, डिफिकल्ट ऐसा कनेक्शन करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है रिंग में, ठीक है। नेक्स्ट is star topology. याद है हम लोगों ने हब पढ़ा था, हब, स्टार टोपोलॉजी में हब यूज होता है, ठीक है। तो हब मतलब ये आता है, यहाँ पे क्या होता है, एक सिस्टम होता है बीच में जिसके थ्रू सारे जितने भी सिस्टम्स होते हैं ना वो कनेक्टेड होते हैं, ये हब। बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि ये हब फेल हो गया ना तो सारे सिस्टम बैठ जाएगा, मतलब कोई भी काम नहीं करेगा, क्योंकि ये हब के थ्रू ही आप डेटा को ट्रांसमिट कर रहे हो, right. In star topology all work station are connected to a central hub, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, आप एक सेंट्रल हब के थ्रू कनेक्टेड रहोगे। Hub receive signal from a work station and route to the proper destination, यानी कि क्या करता है, अगर आपको डेटा ट्रांसमिट करना है, सिंपल सा है सर, ऐसे ही पेपर वायरल होता है, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, जी हाँ बराबर, ओके। तो यहाँ पे देखो आपको डेटा ट्रांसमिट करना है स्टार टोपोलॉजी में, तो सिंपल से आपको इस पीसी से आपको हब डेटा भेजना पड़ेगा हब के पास, और इस, इस हब से क्या करना पड़ेगा, आपको डेटा इधर भेजना पड़ेगा अगर ट्रांसमिट करना। आप डायरेक्टली इस ये पीसी से आप दूसरे पीसी से डेटा ट्रांसमिट नहीं कर सकते, ठीक है। The hub receive signal from work station and route it to the proper destination, ठीक है। अगर आपको सपोज इस हब, इस हब से दूसरे हब पे डेटा भेजना है, तो यहाँ पे एक राउटर लगा रहता है, इस राउटर के थ्रू आप क्या कर सकते हो, दूसरे हब पे डेटा भेजोगे, उस हब से क्या होगा, पीसी पे डेटा सेंड होता है, ठीक है। Star, star physical topology is often implemented to implement a bus और रिंग लॉजिकल टोपोलॉजी। ये क्या होता है, एक फिजिकल टोपोलॉजी है, ठीक है। स्टार टोपोलॉजी क्या है, एक फिजिकल टोपोलॉजी है, बट इसका यूज कर, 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 करके आप क्या कर सकते हो, लॉजिकल टोपोलॉजी बना सकते हो। मतलब आप डेटा क्या कर सकते हो, बस और रिंग टोपोलॉजी के थ्रू मतलब वे में भेज सकते हो, ऑलराइट। मतलब यहाँ पे स्टार टोपोलॉजी का एक फिजिकल है, यानी कि एक्चुअली आपका डिवाइसेस ऐसा हब रहेगा और आपके डिवाइसेस ऐसे ही कनेक्टेड होंगे, लेकिन आप क्या कर सकते हो, इसका यूज कर, करके आप बस और रिंग टोपोलॉजी इंप्लीमेंट कर सकते हो। मतलब लॉजिकल, लॉजिकली क्या कर सकते हो आप, राउंड राउंड में भी डेटा सेंड कर सकते हो, इसके थ्रू, हब के थ्रू, ठीक है। Star topology shown in figure, जो आप देख सकते हो, ठीक है, ये लिखने की जरूरत नहीं है एग्जाम में। अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम मैंने बताया था, हब अगर फेल हो गया तो पूरा फेल फेल हो जाएगा, ठीक। Adding a new work station easier than that is a bus और रिंग टोपोलॉजी। यहाँ पे क्या होगा, अगर आपको एक नया पीसी ऐड करना है तो आराम से एक ऐड कर सकते हो। सिंपल आपको यहाँ पे हब के थ्रू एक पीसी ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कनेक्ट कर दो, यहाँ पे कनेक्ट कर दो, यहाँ पे कनेक्ट कर दो, जितना आपको कनेक्ट करना है आप हब के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो, वो ईजी होता है। मतलब एक नया नोड ऐड करना ईजी होता है। Add new workstation is easier than the bus और ring topology. The control is centralise due to the use of hub. तो कंट्रोल क्या है, सेंट्रल में है, हब के थ्रू ही क्या होगा, डेटा रिसीव होगा और ट्रांसफर होगा, ठीक है। लेकिन अगर हब फेल हो गया तो ये सारे यूजर इफेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि हब के थ्रू ही पूरा डेटा रिसीव और ट्रांसफर हो रहा है। अगर हब फेल हो गया, सारे यूजर्स जितने भी उस सिस्टम उस हब से अटैच्ड हैं सब क्या होंगे, डिसकनेक्ट हो जाएंगे। हब्स आर स्लाइटली एक्सपेंसिव और एक्सपेंसिव होता है हब, ठीक है। Star topology require more cabling than the bus और ring topology, hence it more it cost more, ठीक है। क्योंकि आपको क्या करना है, सारा चीज़ हब के थ्रू कनेक्ट करना है, तो आपको केबलिंग का हब तक करना पड़ेगा, इसलिए क्या होगा, ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। उसके बाद है चौथा मेश टोपोलॉजी। मेश मतलब क्या होता है, मिक्सचर ऑफ ऑल, मतलब रिंग बस सबका मिक्सचर है। यहाँ पे देखो हर एक कंप्यूटर, हर एक सिस्टम एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। यहाँ ये इससे कनेक्टेड, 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 सब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। अब mesh topology is a hybrid model. Hybrid मतलब, मतलब सारे जो टोपोलॉजी है सबका मिक्सचर है ये। Alright, it it incorporate all topologies, यानी कि सारे टोपोलॉजीज को मिला के बनता है mesh topology. In mesh every device connected to every other device. This increase fault tolerance but involve extra work, ठीक है। इससे क्या होता है, देखो अगर यहाँ पे एक ये वाला डिस्कनेक्ट हो गया तो भी आप डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, यहाँ से ये डिस्कनेक्ट हुआ तो भी डेटा ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। फॉल्ट टॉलरेंस जो होता है वो रिड्यूस होता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, इतना सारा कनेक्शन करने में बहुत टाइम चले जाता है, ठीक है। If media breaks data transfer can take alternate way, मतलब एक, एक ब्रेक होता है तो दूसरे वे से आप यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। अगर ये वाला ब्रेक हो गया सपोज, तो यहाँ, यहाँ से फिर यहाँ से फिर यहाँ से इसको ट्रांसफर कर सकते हो। तो यहाँ पे फॉल्ट टॉलरेंस बहुत कम होता है, बट के, जो केबलिंग होता है वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक क्वेश्चन आता है, which network topology is best, explain. तो मोस्टली स्टार टोपोलॉजी होता है, तो ये आप देख लेना क्वेश्चन, ये नोट्स मैं दे दूंगा उसमें पढ़ लेना, ठीक है। तो आई होप आपको टोपोलॉजी सारे समझ में आ गए, कौन कौन से टोपोलॉजी पढ़े, ठीक है, वो आप समझ, स्टार हो गया, रिंग हो गया, मेश हो गया, बस हो गया, ठीक है। ये चार टोपोलॉजी है, एग्जाम में आता है तो अच्छे से लिख के आना, डायग्राम बना के उसको सिर्फ आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। और उसके बाद उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज लिख के आना है। ऑलराइट, फुल मार्क्स मिलेंगे, और सिर्फ आपको समझ के लेना है और उसके बाद अपने वर्ड्स में उसको लिख के आना है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट, ईथरनेट।
ठीक है। ईथरनेट, ईथरनेट मतलब क्या, इंटरनेट मान लो, ठीक है। Ethernet is a local area network technology with network traditionally operating within a single building, ठीक है। यानी कि जो लैन पढ़ा था हम लोग, लैन, लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क जिसमें एक सिंगल बिल्डिंग होता है जिसमें सारे कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं। Alright, at most all Ethernet devices can have few hundred metres of cable between them. मतलब ये लोकल एरिया नेटवर्क है, ठीक है। लोकल एरिया नेटवर्क में क्या होगा, सारे डिवाइसेस एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होंगे, लेकिन उसके अंदर बीच में थोड़ा मोड़ा तो केबलिंग लगेगा ही लगेगा, ठीक है। अगर आपने यूज़ किया रहेगा बहुत पहले, वाईफाई के पहले एक इथरनेट केबल आता था जिसको आपको क्या करना पड़ता था, अपने सिस्टम में कनेक्ट करना पड़ता था, अपने, अ, लैपटॉप में कनेक्ट करते थे, उसके बाद ही आपका इंटरनेट चालू होता था, ठीक है। पहले आपको वो केबल आपके पीसी में लगाना ही पड़ता था, अदरवाइज आपका इंटरनेट चलता ही नहीं था। Modern technology allow Ethernet to span up to 10 kilometres, ठीक है। अभी नए नए टेक्नोलॉजीज आ गए जिसकी वजह से आप क्या कर सकते हो, इथरनेट को 10 किलोमीटर तक कनेक्ट कर सकते हो, इथरनेट केबल को, ठीक है। Ethernet devices are connected to a common shared media that provide the path along with electronic signal will travel. यहाँ पे देखो एक कॉमन केबल मीडिया है जिसके थ्रू सारा डेटा आपका ट्रांसमिट होता है। Right, historically this media are was coaxial cable. पहले क्या होता था, हिस्टोरिकली मतलब पहले इस कोएक्सियल केबल यूज किया जाता था, but nowadays twisted pair cables are fibre optical cables are use. But अभी क्या हो रहा है, ट्विस्टेड पेयर केबल या फिर फाइबर ऑप्टिकल केबल्स यूज किया जा रहा है। Ethernet network transmit data in small unit called frames. और इथरनेट में क्या होता है, जो डेटा होता है ना एक साथ नहीं आता। सपोज आपका हंड्रेड एमबीपीएस का डेटा है तो हंड्रेड एमबीपीएस का डेटा एक साथ नहीं आएगा, उसको एक एक एमबी में क्या होगा, डिवाइड किया जाएगा और एक एक एमबी को सेंड किया जाएगा, ठीक है। क्योंकि हंड्रेड एमबीपीएस सेंड करने के लिए हंड्रेड एमबीपीएस, एमबीपीएस का बैंडविड्थ भी लगेगा, लेकिन एक एक एमबीपीएस सेंड करोगे तो फटाफट जाएगा, ठीक है। Each frame must contain source address as, as well as destination address which identify recipient and sender of the message. यानी कि जो आप फ्रेम बोला गया, जैसे कि वन एमबी का आपने हंड्रेड एमबीपीएस को आपने डिवाइड किया वन, वन, वन एमबी में, ठीक है। और हर एक, हर एक एमबी के साथ क्या होगा, उसका सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस उसके साथ अटैच किया जाता है। जैसे आपको चिट्ठी भेजना है, लेटर भेजते हो ना, तो लेटर भेजना तो आप क्या कर सकते हो, सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस दोनों लिखते हो कि कहाँ से आ रहा है और कहाँ को जा रहा है। तो वैसे ही आपका जो डेटा यहाँ पे जाता है उसमें सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस दोनों ही यहाँ पे अटैच किया था उस मैसेज के साथ, ताकि वो प्रॉपर एड्रेस पे जाए। सर 8085 इंस्ट्रक्शन सेट कब लेने वाले हो? उसका मैं कल मोस्टली वीडियो रिकॉर्ड करके शाम तक डाल दूंगा, ठीक है। इंस्ट्रक्शन सेट तो का हो गया, सिर्फ उसका प्रोग्राम बाकी है, ठीक है।
The address will uniquely identify node, ठीक है। अब आपके पास जो लेटर है, आपका जो चिट्ठी है, उसके अंदर आपने डेस्टिनेशन एड्रेस डाला है, तो उसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर लोगे कि कहाँ पे उसको भेजना है, ठीक है, उस एड्रेस के थ्रू, और प्रॉपर एड्रेस पे वो पहुँच जाता है, ठीक है। No two ethernet device can have same address. दो इथरनेट डिवाइस होते हैं, दोनों का सेम एड्रेस नहीं हो सकता, मतलब सबका एड्रेस क्या होता है, यूनिक होता है। ऑलराइट, देखो जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे इन द, देखो यहाँ पे computer A send message to the computer C. Suppose computer A को सेंड करना है कंप्यूटर सी को message, computer D, computer B and D will also get message and check whether the destination address matches to its own address और not, if not it will discard the frame. Simple सा है, देखो कंप्यूटर ए क्या कर रहा है, मैसेज कर रहा है कंप्यूटर सी को, लेकिन जो मैसेज है ना वो कंप्यूटर बी के पास भी जाएगा और कंप्यूटर डी के पास भी जाएगा, लेकिन उस मैसेज के अंदर जो एड्रेस रहेगा वो कंप्यूटर बी के साथ मैच नहीं होगा तो उसको डिस्कार्ड कर देगा, फेंक देगा, ठीक है। कंप्यूटर डी के पास भी वो मैसेज आएगा तो कंप्यूटर डी के एड्रेस के साथ भी मैच नहीं होगा तो उसको भी वो एड्रेस को डिस्कार्ड कर देगा, वो डेटा को डिस्कार्ड कर देगा। और कंप्यूटर सी के पास जब जाएगा तो वो क्या करेगा, इसके एड्रेस के साथ मैच हो जाएगा, तो वो क्या होगा, ओ इसी एड्रेस पे उस लेटर को आना था, तो यहाँ पे आपका डेटा यहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक है। Explain token ring network in detail. Token ring हम लोग देखते हैं आगे। देखो एक्सेस मेथड ऑफ नेटवर्किंग बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है। Access methods of networking and method is a set of rules governing how network nodes share the transmission media, ठीक है। अब method is a set of rules. For example, एक सा एग्जांपल लेने के लिए, फॉर एग्जांपल आप रोड पे चल रहे हो, ठीक है। अब रोड पे चलते हो तो वहां पे क्या होगा, आपको कुछ रूल फॉलो करने पड़ते हैं, राइट, कि आप जा रहे हो कौन से लेन में जा रहे हो, ऐसा नहीं कि कोई भी आने वाले लेन में तुम जा रहे हो, ठीक है। उसके बाद आप, आपको सिग्नल देखना पड़ता है कि भाई सिग्नल रेड है कि ग्रीन है, ठीक है। अगर सिग्नल रेड है तो आपको रुकना है, ये सारे रूल्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं। अगर ट्रैफिक हवलदार ने आपको हाथ दिखाया तो भी रुकना पड़ेगा, ठीक है, ताकि आप चेक कर सके आपके सारे जो पेपर है वो सही है कि नहीं है। ये सारे रूल्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं अगर किसी रोड पे चढ़ना है। वैसे ही अगर आपको डेटा भेजना है, ठीक है, तो वहाँ पे भी आपको कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं नेटवर्क में, वो फॉलो करने पड़ते हैं। There are three most important types of media access, access methods: contention, polling और टोकन पासिंग, ठीक है। ये तीन एक्सेस मेथड है जो आपको आने चाहिए, जिस, ठीक है, अगर आपको डेटा को ट्रांसमिट करना है नेटवर्क में। ऑलराइट, फटाफट कंफर्म करो चैट में सबको समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि ये टॉपिक है, उसके बाद नेक्स्ट एक टॉपिक है वो उसके बाद खत्म हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट दो, ये दो ही टॉपिक बचे हुए हैं।
टाइम कितना हो गया अभी, 424, ठीक है, 15-20 मिनट और जाएगा, 15-20 मिनट में खत्म हो जाएगा चैप्टर पूरा। तो देखो कंटेंशन, कंटेंशन एकदम सिंपल सा है। सपोज करो आपका क्या है, सिंगल लेन रोड है, ठीक है, आपका सिंगल लेन रोड है। अब क्या करना है आपको, वहाँ से ही क्या करना है, आपको आना भी है, वहीं से आपको जाना भी है। तो उस केस में क्या होगा, एक्सीडेंट होने के ज्यादा चांसेस है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो कंटेंशन में क्या होगा, यहाँ पे देखो ये पीसी है और ये पीसी है, ये दोनों क्या करेंगे, सिंगल रोड लेन रोड से क्या करेंगे, डेटा को भेजेंगे। ये भी यहाँ से भेजेगा, ये भी यहाँ से भेजेगा। अगर सेम टाइम पे दोनों डेटा भेजेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे कोलिजन होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। अब कंटेंशन में क्या होता है, in contention any computer in the network can transmit at any time, first come first serve, मतलब कोई भी कभी भी डेटा को ट्रांसमिट कर सकता है क्योंकि सिंगल लेन है, ठीक है। This system break down when two computers attempt to transmit at the same time. अगर एक ही लेन है उसमें दोनों जन आएँगे भी और दो लोग आ भी रहे और जा भी रहे साथ में, तो क्या होंगे, वहाँ पे होगी टक्कर और वहाँ पे हो जाएगा accident, right. This case, this is the case of collision, यहाँ पे हो जाता है आपका collision, alright. To avoid collision carrier sending sensing mechanism is use. यहाँ पे क्या होता है, कैरियर सेंसिंग मैकेनिज्म यूज होता है, यानी कि यहाँ पे क्या होता है, अगर अगर आपको सिंगल लेन से जाना भी आना भी, तो आपको क्या करना है, आगे से देखना पड़ेगा, दूर से देखना है कोई आ तो नहीं रहा है, ठीक है। अगर कोई आ रहा है उसी टाइम आप भी जाओगे तो फंस जाओगे, या फिर कोलिजन होगा या एक्सीडेंट हो जाएगा, ठीक है। तो आपको दूर से ही देखना है कि कोई आ रहा है क्या, कोई नहीं आ रहा है तो क्या करना है, तब आप जाओ अगर खाली रोड है, ठीक है। अगर कोई आ रहा है तो आपको क्या करना है, वेट करना है, वेट करो पहले उसको चले जाने दो, फिर उसके बाद आप जाओ। सेम यहाँ पे इस, इसको बोलते हैं carrier sensing mechanism. Here each computer listen to the computer before attempting to transmit, यानी कि हर एक कंप्यूटर क्या करता है, चेक करते रहता है कि क्या कोई डेटा सेंड तो नहीं कर रहा है। अगर कोई डेटा सेंड कर रहा है तो आपको वेट करना है, थोड़ा आराम करो, ठीक है, उसको सेंड कर लेने दो, फिर उसके बाद आप डेटा को सेंड करो। If network is busy it wait until the network quits down. तो क्या करना है आपको, अगर आपका रोड बिजी है तो आपको क्या करना है, वेट करना है, देखना है कि नेट आपका जो रोड है वो खाली हो जाए, उसके बाद आपको जाना है उधर, right. In carrier detection computer continue to listen to the network as they transmit, ठीक है। If detect another signal at that inter that interfere with the signal it is sending, it stop transmitting, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेगा, वो डिटेक्ट करेगा कि क्या कोई और डेटा भेज तो नहीं रहा है। अगर वो भेज रहा है तो क्या करेगा, वो स्टॉप कर देगा ट्रांसमिटिंग। उसके बाद जब डेटा ट्रांसमिट हो जाएगा तो उसके बाद वो स्टार्ट करेगा ट्रांसमिशन करना, ठीक है। तो ये था आपका contention. Both computer then wait random amount of time and attempt to transmit. अब सपोज ऐसा केस हो जाए आप इधर खड़े हो रोड के, एक बंदा उधर खड़ा है रोड के, ठीक है, और सिंगल लेन रोड है। अब दोनों वेट कर रहे हैं कि पहले वो जाए और ये वेट कर रहा है कि पहले वो जाए, ठीक है। अगर दोनों जाएँगे तो क्या होगा, कोलिजन होगा। तो ये वेट कर रहा है कि पहले वो वाला बंदा आ जाए, चले जाएगा, उसके बाद मैं जाऊँगा, और उधर वाला बंदा वेट कर रहा है कि पहले ये वाला बंदा चले जाएगा तो मैं जाऊँगा। तो यहाँ पे क्या होगा, दोनों वेट करते रह जाएँगे, ठीक है, और दोनों वहीं रह जाएँगे। Both computer then wait random amount of time and attempt to transmit, ठीक है। तो होता क्या है कि जब दोनों वेट, दोनों कुछ अमाउंट तक, कुछ कुछ समय तक वेट वेट करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, उसमें से कोई ना कोई स्टार्ट करेगा ट्रांसमिट। मतलब देख रहा है कि वो बंदा कब से वेट कर रहा है लेकिन आ नहीं रहा है, तो ये क्या करेगा, बोलेगा चल मैं ही निकल लेता हूँ पहले, उसको वेट करने दे, ठीक है। Contention method are most popular media access control method as a LAN. तो ये मोस्टली कंटेंशन मेथड कहाँ पे यूज होता है, लैन के अंदर यूज होता है, ठीक है। Next is polling. Polling में क्या होता है, यहाँ पे एक सिस्टम होता है, ठीक है, यहाँ पे ये वाला सिस्टम होगा, पोल करते रहेगा, सबको पूछते रहेगा, यानी कि पहले इसके पास जाएगा सी के पास, भाई तेरे को डेटा ट्रांसमिट करना है, सी बोलेगा नहीं करना है। फिर बी के पास जाएगा, तेरे को ट्रांसमिट करना है, सी बोलेगा नहीं करना है। फिर ए के पास बोलेगा भाई तेरे को करना है, नहीं करना है, ठीक है। फिर वापस जाएगा सी के पास, तेरे को करना है, बी के पास जाएगा तुझे करना है, तो बी बोलेगा हाँ मुझे मुझे करना है। तो बी फिर इसके बाद क्या करेगा, डेटा ट्रांसमिट करेगा। मतलब ये सिस्टम क्या करेगा, सबके पास जा जाके पूछते रहेगा कि किसको डेटा ट्रांसमिट करना है तो बताओ, ठीक है। और ये डेटा ट्रांसमिशन किसके थ्रू होगा, इस सिस्टम के थ्रू ही होगा। तो ये क्या करेगा, बार बार इसको पोल करते रहेगा, यानी कि बाकी सिस्टम को पूछते रहेगा कि किसको ट्रांस ट्रांसमिट करना है बताते रहो, ठीक है। तो जो भी बोलेगा हाँ मुझे करना है, उसको ये डेटा ट्रांसमिट करने देगा, तो बोलेंगे polling. In polling based system there are there is a device called controller और मास्टर डिवाइस। इसको क्या बोलेंगे, कंट्रोलर बोलेंगे या फिर मास्टर डिवाइस बोलेंगे, ठीक है। ये क्या करता है, poll other devices on the network to see whether they are ready to either transmit और रिसीव डेटा। तो ये क्या करता है, दूसरे डिवाइसेस को पोल करते रहता है, पूछते रहता है कि क्या तुम रेडी हो डेटा ट्रांसमिट करने के लिए, रिसीव करने के लिए। ये बोलेगा नहीं। फिर बी के पास जाएगा, बोलेगा क्या तुम रेडी हो डेटा रिसीव और ट्रांसमिट करने के लिए, ये बोलेगा हाँ, तो ये डेटा ट्रांसमिट या रिसीव करेगा, ठीक है। तो ये बोलेंगे polling. This access method is not widely used on the network because the polling itself can cause the fair amount of network traffic, ठीक है। अब देखो ये बार बार क्या कर रहा है, हर एक सिस्टम के पास जाके क्या कर रहा है, पोल पूछ रहा है। इसकी वजह से क्या होगा, नेटवर्क ट्रैफिक एक्स्ट्रा बढ़ जाता है, इसकी वजह से ये मेथड ज़्यादा यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है टोकन पासिंग, जो हम लोग ने पढ़ा था रिंग टोपोलॉजी में, याद करो रिंग टोपोलॉजी में क्या होता था, अगर आपको डेटा भेजना है तो आप डेटा एक तो यूनिडायरेक्शन में भेज सकते हो, और दूसरा तरीका क्या है कि आप टोकन का यूज करके ही भेज सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे टोकन पासिंग में सिंपल सा है, जो मैंने बताया था, जिसके पास टोकन है वही डेटा भेज सकता है, ठीक है। Token passing utilize the frame called token which circulate around the network, ठीक है। फ्रेम, एक फ्रेम होता है जिसको बोलेंगे टोकन, जो पूरे नेटवर्क में यहाँ पर ऐसा सर्कुलेट होता रहता है। A computer that need to transmit must wait until it receive the token. जिसको भी ट्रांसमिट करना है उसको वेट करना है कि उसके पास टोकन आ जाए तो ही वो क्या करेगा, डेटा को ट्रांसमिट कर सकता है। When computer receive token it is permitted to transmit. जैसे ही आपके पास टोकन आए आप डेटा को ट्रांसमिट कर सकते हो, ठीक है। When computer complete transmit, uh, transmitting it is passes the token frame to the next station or token ring network. अब आपका जो ट्रांसमिशन खत्म हो गया, ठीक है, अब आप टोकन रख के क्या करोगे, इसलिए क्या करोगे, आपको वो टोकन नेक्स्ट आपके जो कंप्यूटर है उसको पास करना है ताकि वो अपना डेटा ट्रांसमिट कर सके, ठीक है। तो ये था आपका टोकन। तो एक्सेस मेथड्स, कौन कौन से एक्सेस मेथड है, कंटेंशन, पोलिंग और टोकन पासिंग। ये तीन एक्सेस मेथड याद रखना। फटाफट कमेंट सेक्शन में मेंशन करो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फटाफट, या फिर चैट सेक्शन में आप लोग टाइम पास कर रहे हो बस। Explain the following terms in with respect to cabling. ये मैंने आपको बताया है, टेन बेस टू मतलब क्या होता है, टेन बेस फाइव मतलब क्या होता है, ten base T, ten base F L, ये आप पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। टेन मतलब यहाँ पे जो है टेन मतलब एम बी पी एस, मतलब आपका जो केबल है, ठीक है, वो कितने स्पीड में डेटा ट्रांसमिट कर सकता है, टेन एम बी पी एस। Base मतलब बेस बैंड यूज कर रहा है कि ब्रॉडबैंड, तो ये बेस मतलब बेस बैंड। टू मतलब कितना डिस्टेंस पे डेटा भेज सकता है, यानी टू मतलब यहाँ पे टू हंड्रेड मीटर्स, फाइव मतलब फाइव हंड्रेड मीटर। टी और एफ एल का भी कुछ मतलब वैल्यू डिफाइन रहेगा, वो उतना मीटर तक डेटा भेज सकता है, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा, जो मैंने बताया वही चीज़ यहाँ पे है। ओके, टीसीपी आईपी आप खुद से, ये टीसीपी आईपी आप देख लेना, क्योंकि ये टॉपिक बहुत मतलब इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल मोस्टली नहीं आता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है कनेक्टिविटी डिवाइसेस। सारी चीज़ें जो है ना नोट्स में आपको मिल जाएंगी, अगर आपको टाइम मिले जो मैंने पढ़ाया है पहले वो पढ़ो, एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तो जो मैंने टॉपिक छोड़ा है वो आप उसको भी कर लेना, ठीक है। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी मैं कवर कर रहा हूँ। जो बहुत कम आया एग्जाम में ना वो मैं सिर्फ वो टॉपिक छोड़ रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। फिर इसके बाद है कनेक्टिविटी डिवाइस, ये लास्ट टॉपिक है आपका। पहला है मॉडेम, फिर हब्स, रिपीटर्स, राउटर्स। तो मॉडेम बहुत ईजी है, हब्स हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ा है, ठीक है। हब हम लोग ने कहाँ पे पढ़ा है, आपका स्टार टोपोलॉजी में, याद है? स्टार टोपोलॉजी में क्या होता है, हब होता है जिसके थ्रू सारे सिस्टम कनेक्टेड होते हैं। रिपीटर्स हम लोग ने पढ़ा है, रिपीटर्स कहाँ होता है, जहाँ पे एटेन्यूएशन होता है। पेट्रोल पंप का एग्जांपल दिया था मैंने, ठीक है। तो रिपीटर्स क्या करते हैं, सिग्नल को एम्पलीफाई करते हैं, मतलब उसको एम्पलीफाई करते हैं यानी कि उसको सिग्नल में स्ट्रेंथ डालते हैं, ठीक है। राउटर्स हम लोग पढ़ने वाले हैं।
ठीक है, मॉडेम, देखो मॉडेम, इसका दो वर्ड है, मॉडेम के अंदर कितना, दो वर्ड है, एक एम ओ, एम मतलब, एम ओ मतलब मॉड्यूलेशन, डी ई एम मतलब डी मॉड्यूलेशन, ठीक है। मॉडेम जो है ना दो वर्ड से मिलकर बना है, एक मॉड्यूलेशन और एक डी मॉड्यूलेशन। मॉड्यूलेशन का एम ओ ले लिया गया है, डी मॉड्यूलेशन का डी ई एम ले लिया गया है, उससे बना है आपका मॉडेम, ठीक है। तो मॉडेम का काम क्या है, सिंपल से आपको एग्जांपल के साथ समझा देता हूं मैं। तो देखो क्या होता है, पहले जो आपने अगर M T N L B S N L का कनेक्शन लिया रहेगा इंटरनेट का, तो वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरनेट केबल कनेक्ट करना पड़ता था, और आपका जो इंटरनेट आता था वो किसके थ्रू आता था, टेलीफोन के थ्रू आता था, राइट। पहले आपको टेलीफोन लगवाना पड़ता था, उसके बाद ही इंटरनेट आता था, ठीक है। तो जो टेलीफोन में वायर यूज होता था ना, वो सिर्फ क्या कर सकते हैं, एनालॉग डेटा सेंड कर सकते हैं, ठीक है। टेलीफोन के वायर क्या करते हैं, सिर्फ एनालॉग डेटा सेंड कर सकते हैं। लेकिन जो आपका कंप्यूटर है ना, उसके पास कौन सा डेटा होता है, उसके पास डिजिटल डेटा होता है, डिजिटल सिग्नल्स होते हैं, ठीक है। तो आप क्या करना पड़ेगा, अगर आपको डेटा सेंड करना है तो आपको इस डिजिटल सिग्नल को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, डिजिटल डेटा को एनालॉग डेटा में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो डिजिटल डेटा को एनालॉग डेटा में कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है मॉडेम, ठीक है। तो अगर आपको डिजिटल वन एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डेटा भेजना है और आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो टेलीफोन के थ्रू है, उसमें टेलीफोन का वायर है, तो उस केस में आपको मॉडेम यूज करना पड़ेगा। पहले मॉडेम यूज होता था, अब राउटर्स यूज होता है, ठीक है, अब मॉडेम यूज नहीं होता है। तो देखो डिजिटल डेटा को आपको पहले क्या करना पड़ेगा, मॉड्यूलेशन करना पड़ेगा। मॉड्यूलेशन यानी कि उसको पहले एनालॉग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मॉड्यूलेशन यानी कि डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्जन, और डीमॉड्यूलेशन यानी कि एनालॉग से वापस डिजिटल में कन्वर्जन होता है, डीमॉड्यूलेशन, इसलिए इसको बोला गया है मॉडेम, ठीक है। तो पहले आपको कंप्यूटर से अगर डेटा को भेजना है तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मॉड्यूलेशन करना पड़ेगा। किसके थ्रू, मॉडेम के थ्रू। तो आपका डेटा किसमें कन्वर्ट हो गया, एनालॉग डेटा में। अब एनालॉग डेटा को, एनालॉग डेटा आपका इधर आ गया इस मॉडेम के पास, इस कंप्यूटर के पास पहुंच गया। उसके पहले क्या लगाना पड़ेगा, मॉडेम, क्योंकि ये एनालॉग डेटा को वापस से आपको क्या करना पड़ेगा, डिजिटल डेटा में कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके लिए भी मॉडेम यूज होता है। तो यहाँ पे यूज करोगे आप डी मॉड्यूलेशन, ठीक है। तो मॉडेम का यही यूज है। तो आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखो जो मॉडेम भी होते हैं ना, इसमें दो टाइप होते हैं, एक सिंक्रोनस होता है, इधर गया, एक असिंक्रोनस मॉडेम होता है और एक सिंक्रोनस मॉडेम होता है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, सिंपल सा डिफरेंस है। इसमें डिफरेंस ये है, जो असिंक्रोनस मॉडेम होता है ना, इसमें जो डेटा है ना वो कैसे फ्लो होता है। असिंक्रोनस मॉडेम में डेटा जो होता है ना, इसमें जो डेटा है, सपोज ये, ये देखो, ये मेरा एक फ्रेम है, एक ब्लॉक है, एक डेटा है, ठीक है। ये दूसरा block data, block of data है, ये तीसरा ब्लॉक ऑफ डेटा है, ठीक है। तो हर एक ब्लॉक के साथ ना एक स्टॉप बिट और स्टार्ट बिट डाल दिया, यानी कि ये मेरा इतना ही डेटा है, इतना ही डेटा है, लेकिन यहाँ पे देखो इसके पीछे एक स्टॉप बिट डाल दिया गया है और इसके आगे एक स्टार्ट बिट डाल दिया गया है, ठीक है। तो इससे जैसे ही ये डेटा आप सेंड किया आपने, ठीक है, ये डेटा आपने स्टार्ट बिट, स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट डाल के आपने डेटा को सेंड किया, ठीक है। अब जब यहाँ पे रिसीवर के पास आएगा तो पहले क्या आएगा, स्टार्ट बिट आएगा, तो रिसीवर को समझ जाएगा ओके अब डेटा आना स्टार्ट हो रहा है।
ठीक है, एक ब्लॉक आया है, स्टार्ट हुआ, तो यहाँ पे ये डेटा आपके पास, फिर ये डेटा एक एक बिट वो रिसीव कर लेगा। उसके बाद जैसे ही उसको क्या करेगा, वन मिलेगा, ठीक है, लास्ट में उसको अगर वन मिलेगा तो वो बोलेगा ओके अब इसको स्टॉप करना है, यानी कि पूरा का पूरा डेटा आ गया, इस ब्लॉक का पूरा डेटा आ गया। तो इसको बोलेंगे असिंक्रोनस मॉडेम, ठीक है। In asynchronous modem transmission clock is not use for synchronization, instead it is use bit synchronization, ठीक है। जो क्लॉक, क्लॉक की बात हो रही है, सिंक्रोनाइज, जो सिंक्रोनस मॉडेम होते हैं ना उसके अंदर यूज होता है, बट इसमें क्या होता है, इसमें बिट्स यूज किया जाता है डेटा को सिंक्रोना-, सिंक्रोनाइज करके भेजने के लिए, ठीक है। Here each frame begins with the start bit, हर एक जो फ्रेम है इसको बोलेंगे एक फ्रेम, ये दूसरा फ्रेम, ये तीसरा frame. Here each frame begin with the start bit that enable the receiving device to adjust to the timing of transmitting signal. मतलब आपका जो रिसीविंग डिवाइस है वो समझ जाएगा ओके अब डेटा स्टार्ट हो गया, यानी कि ये स्टार्ट बिट है डेटा का, उसके बाद यहाँ पे ये डेटा है और ये, ये जब लास्ट वाला बिट आ जाएगा तो उसके बाद समझ जाएगा क्योंकि पूरा एक ब्लॉक ऑफ डेटा आ गया है, ठीक है। Message are kept short, it is use to transmit character data, यानी कि छोटा डेटा अगर ट्रांसमिट करना है तो असिंक्रोनस मॉडेम यूज होता है, ठीक है। सिंक्रोनस मॉडेम में क्या होता है, यहाँ पे एक क्लॉक होता है, ठीक है। क्लॉक का यूज करके क्या किया जाता है, डेटा को ट्रांसमिट किया जाता है। यहाँ पे कुछ भी स्टार्ट बिट और स्टॉप बिट नहीं होता है। Synchronous modem use clock on transmitting and receiving device. यहाँ पे दोनों के पास क्या होता है, क्लॉक सिग्नल्स होते हैं, जिसके थ्रू ये लोग क्या करते हैं, देखो it uses sync signal which is bit pattern and can be usually recognise by the receiver. यानी कि एक ये लोग क्या करते हैं, क्लॉक यूज करते हैं, क्लॉक सिग्नल्स यूज करते हैं, जिसके थ्रू ये लोग क्या करते हैं, डेटा को रिसीव करते हैं, ठीक है। और ये सिंक्रोनाइज यानी कि हर एक, ये जो हर एक ब्लॉक ऑफ डेटा है उसके बीच में जो टाइमिंग होता है इनको भेजने का, तो हर एक मतलब एक एक सेकंड का होता है, ठीक है। एक एक सेकंड नहीं होता, मतलब बता रहा हूँ कि इक्वल होता है। अगर यहाँ पे एक सेकंड है तो इस इधर भी एक सेकंड होगा, इधर भी एक सेकंड होगा। बट असिंक्रोनस में क्या होता है, यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे दो सेकंड होगा तो यहाँ पे एक सेकंड भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि डेटा हो सकता है कि कभी लेट अप लेट या फास्ट भी आ सकता है। बट यहाँ पे क्लॉक सिग्नल है इसलिए डेटा का हो गया एक, मतलब एक टाइम पे ही रिसीव होंगे। Synchronous mode, mode uses clock on transmitting and receiving device. It uses sync signal which is bit pattern and can be easily recognized by the receiver. A wide variety of data type can be transmitted. A long series of bits can be also transmitted. मतलब अगर ज़्यादा डेटा आपको ट्रांसमिट करना है तो आप यूज कर सकते हो सिंक्रोनस मॉडेम, ठीक है। अब नेक्स्ट है हब्स, ठीक है। हब्स हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है, इसके अंदर और स्टार टोपोलॉजी के अंदर, ठीक है। तो हब में क्या होता है, यहाँ पे सिम-, सिंपल सा एक डिवाइस होता है, ठीक है, और यहाँ से इसी हब से सारे जो, अ, कंप्यूटर्स होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं। तो यहाँ पे सोल्डरिंग करने की जरूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे एक पिन होता हो सकता है, ठीक है, उसके थ्रू ये क्या करते हैं एक दूसरे के साथ, मतलब यहाँ पे हब के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, सिंपल सी चीज़ें। In some network topology mostly ARCnet based star topology a device hub is, uh, used. Hub is connected, uh, connecting device in which cables can be connected without soldering wires to centralize network traffic through the single connecting point. It manages the cabling in the network and send signal to the other component of the network. ठीक है, देखो जो मैंने आपको बताया था रिंग टोपोलॉजी में, वही आप पॉइंट्स यहाँ पे भी लिख सकते हो कि एक हब होता है, ठीक है, जिसके थ्रू सारे डिवाइस कनेक्टेड होते हैं, और यहाँ पे सोल्डरिंग नहीं होता एक्चुअली, डायरेक्टली आप पिन के थ्रू ये सारे कनेक्टेड होते हैं। तो अगर आपको डेटा ट्रांसमिट करना तो आपको हब के थ्रू ही करना पड़ेगा, अगर हब फेल हो जाएगा तो आप डेटा ट्रांसमिट नहीं कर सकते। यही सारे पॉइंट्स आप वापस लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो हब, हब के भी अलग-अलग टाइप्स होते हैं, एक्टिव हब, पैसिव हब और स्विचिंग हब, ठीक है। इसमें मतलब इसको डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आता है रिपीटर्स। रिपीटर्स हम लोग ने पढ़ा है एटेन्यूएशन में, राइट। रिपीटर्स का, का काम क्या है, पेट्रोल पंप का काम है। जैसे पेट्रोल पंप पे आप क्या करते हो, वापस से रिफिल करते हो अपने टंकी को, राइट। वैसे ही यहाँ पे क्या करता है रिपीटर, क्या करता है, जो सिग्नल वीक होता है उसको वापस से एम्पलीफाई करता है, उसको वापस स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। A repeater is a hardware unit mostly used in Ethernet to extend. A repeater reshape the and amplify the signal from one Ethernet segment to another. मैं इतना एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये सारी चीज़ें सेल्फ एक्सप्लेनेटरी और ऑलरेडी हम लोगों ने पिछले टॉपिक्स में ये सारी चीज़ें पढ़ी है, राइट। रिपीटर्स, हब्स, मॉडेम नहीं पढ़ा था इसलिए मॉडेम को अच्छे से बताया, ये आप अच्छे से पढ़ोगे समझ जाएगा आपको, ठीक है। उसके बाद है routers. Alright, routers are internetwork connective connectivity device, they are used to connect two technology similar similar और डिसिमिलर लाइंस। देखो राउटर का बेसिकली अगर मैं बताऊं तो काम क्या है, जैसे आप गूगल मैप यूज करते हो तो गूगल मैप क्या करता है, आपको शॉर्टेड डिस्टेंस बताता है, राइट। सब कैलकुलेट करके बताता है कि शॉर्टेड डिस्टेंस क्या है, ट्रैफिक एंड ऑल कैलकुलेट करके बताता है, राइट। ट्रैफिक और डिस्टेंस कैलकुलेट करके बताता है कि कौन सा रूट आप लोगे तो कम डिस्टेंस में पहुंच जाओगे। तो राउटर्स का काम भी, इसका नाम देखो राउटर है, तो ये क्या करता है, जो आपकी डेटा है जब आप भेजते हो तो वो भी क्या करता है, वो डिसाइड करता है कि कौन सा शॉर्टेस्ट पाथ लेके ये डेटा फटाक से पहुंच जाए। राउटर का यही काम है, ठीक है। Routers are internet internetwork connectivity devices. ये भी क्या होता है, एक हार्डवेयर डिवाइस होता है। They are use to connect two topology similar और डिसिमिलर लैंस, यानी कि आप एक या एक से ज़्यादा जो टोपोलॉजी, जैसे कि स्टार टोपोलॉजी या फिर रिंग टोपोलॉजी, उन सबको कनेक्ट कर सकते हो किसके थ्रू, राउटर्स के through. The LAN can be different, they can be Ethernet और token ring. Each LAN is logically separated and and is assigned an address. देखो जितने भी लैन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क होते हैं वो एक टोपोलॉजी के अंदर होते हैं, ठीक है। हर एक का क्या होता है, अलग से एक अपना एड्रेस होता है।
ठीक है, हर एक, हर एक का अपना एक अलग से एड्रेस होता है और मल्टीपल लैंस को, मल्टीपल टोपोलॉजीज को आप एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकते हो किसके थ्रू, राउटर्स के थ्रू। ठीक है, routers can use network address to assist efficient delivery of messages. ठीक है, जैसे कि गूगल मैप आप यूज़ करते हो एकदम एफिशिएंटली कहीं पे जाने के लिए फटाक से, वैसे ही राउटर का यूज़ किया जाता है पैकेट, पैकेजेस या फिर आपका डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए। ठीक है, delivering packet according to logical network address is called as routing. Delivering packet according to logical network address, यानी कि जो भी एड्रेस है उसके के थ्रू आपके पैकेट्स या डेटा को ट्रांसमिट करने को बोलते हैं राउटिंग। राउटर परफॉर्म्स राउटिंग, और राउटिंग का काम कौन करता है, राउटर्स करते हैं। ठीक है, राउटर्स आर इंटेलिजेंस। राउटर्स क्या होते हैं, इंटेलिजेंस होते हैं। जैसे गूगल मैप क्या होता है, इंटेलिजेंट होता है, वो आपको बताता है कि शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा है। वैसे ही ये भी क्या होता है, they can use algorithm to determine most efficient path for sending a packet to any given network. ठीक है, जैसे राउटर्स क्या होते हैं, ये एल्गोरिदम्स का यूज करते हैं कि शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड आउट करते हैं, उसके बाद डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। वैसे ही गूगल मैप भी यूज करता है, कोई एल्गोरिदम ही यूज करता रहेगा जिसके थ्रू वो चेक करता है कि ट्रैफिक कितना है, उसका लेंथ कितना है, अगर यहाँ से जाओगे तो कम डिस्टेंस पड़ेगा, कम टाइम लगेगा। ठीक है, डिस्टेंस और टाइम और ट्रैफिक ये सब कैलकुलेट करके बताता है, राइट। वैसे ही ये भी राउटर्स क्या करता है, ये भी इंटेलिजेंस होता है, कुछ एल्गोरिदम्स यूज करता है और उसके थ्रू एफिशिएंट पाथ निकालता है पैकेट, जो पैकेट्स होते हैं उसको सेंड करने के लिए। ठीक है, routers can also be use use to divide large busy LAN into similar segments. ठीक है, routers are also employed to connect LAN wide area network, यानी कि आप बहुत सारे अलग-अलग लैन्स, यानी कि बहुत सारी बिल्डिंग्स जो एक दूसरे के साथ लैन के थ्रू कनेक्टेड है उनको कनेक्ट करके, ठीक है, किसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हो, राउटर्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। अब राउटर भी दो टाइप होता है, स्टैटिक राउटर होता है, डायनेमिक राउटर्स होते हैं। स्टैटिक राउटर में जो पाथ है ना आपको खुद से देना पड़ता है। Static route to do, do not determine path, उसके अंदर कुछ अलग से एल्गोरिथम या इंटेलिजेंस नहीं होता कि वो शॉर्टेड पाथ, जो शॉर्टेस्ट पाथ होता है वो डिसाइड करते हैं, नहीं, उसके अंदर आपको बताना पड़ता है भाई यहाँ से यहाँ तेरे को जाना है। ठीक है, but you need to specify them, तो वहाँ पे क्या होता है आपको पाथ स्पेसिफाई करना पड़ता है। बट डायनेमिक जो राउटर्स होते हैं ना उस वो इंटेलिजेंट होते हैं। ठीक है, वो शॉर्टेस्ट पाथ फाइंड आउट करके डेटा को ट्रांसमिट करते हैं। ऑलराइट, तो ये था आपका राउटर्स। अब give at least two advantage disadvantage of wireless media, ये तो वायरलेस मीडिया का एडवांटेज है। मोस्टली सारे टॉपिक्स खत्म हो गए। ठीक है, तो आई होप आपको ये सारे जो राउटर्स, हब, मॉडेम ये समझ में आ गया। ठीक है, ये अच्छे से पढ़ने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ठीक है, कनेक्टिविटी डिवाइसेस अच्छे से पढ़ो, जितने भी मैंने पढ़ा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और जो मैंने बहुत ही छोटे-छोटे टॉपिक से छोड़ दिए वो आप पढ़ सकते हो, क्योंकि वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। ठीक है, अभी बचा कौन, इस सारे टॉपिक्स मैंने कवर कर दिए हैं, हब्स, रिपीटर्स, राउटर्स।
तो एक टीसीपी आईपी भी देख लेते हैं, ठीक है। टीसीपी भी, टीसीपी आईपी यानी कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, टीसीपी मतलब ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। ये आपको एग्जाम में आता है। प्रोटोकॉल मतलब क्या होता है? प्रोटोकॉल मतलब कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं। जैसे कि मैंने बताया, अगर आपको रोड पे चलना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ रूल फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आने वाले पे ही आप जा रहे हो, एक ही लेन पे आ रहे हो जा रहे हो। अगर दो लेन है तो आपको एक तरफ से आना है, एक तरफ से जाना है, ठीक है। अगर सिग्नल है तो उसको फॉलो करना है, अगर ट्रैफिक हवलदार आपको रोकता है तो वहाँ पे रुकना है, ऑलराइट। तो ये सारे सेट ऑफ रूल्स है अगर आपको रोड पे चलना है या गाड़ी चलानी है। वैसे ही अगर आपको डेटा को ट्रांसमिट करना है, वहां पे भी कुछ सेट ऑफ रूल्स हैं कम्युनिकेशन के लिए, जिसको यूज किया जाता है TCP IP, transmission control protocol, और आईपी मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। A protocol is defined as an agreement between the communication parties of for how communication should be proceed, ठीक है। Protocol are rules by which computer communicates. Protocol is set of rules and format for sending and receiving data. कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं अगर आपको डेटा को सेंड करना है या फिर रिसीव करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो general TCP IP transport protocol थोड़ा देख लेते हैं। In transport protocol there are two main form of address. जो टीसीपी आईपी होता है उसमें दो फॉर्म ऑफ एड्रेस होता है, एक नोड एड्रेस होता है, एक लॉजिकल एड्रेस होता है, ठीक है। एक क्या होता है, एक नोड एड्रेस होता है, एक होता है लॉजिकल नेटवर्क एड्रेस होता है। नोड एड्रेस मतलब आपका जो सिस्टम का एड्रेस होता है, ठीक है। नोड एड्रेस मतलब आपका जो सिस्टम है उसका एक एड्रेस होता है और एक लॉजिकल एड्रेस होता है। Alright, a node address is the address of the entity of device on the network, यानी कि address of the entity, entity मतलब जो भी डिवाइस है उसका एड्रेस। ये हम लोग देखेंगे पूरा एड्रेस कैसे होता है। A logical address is the segment on the network to which node is attached, ठीक है। अब ये होता कैसे वो देख लेते हैं। TCP IP uses numbering schema, this number, this number is IP address. याद है आपको, हर एक डिवाइस जो इंटरनेट से कनेक्ट होता है उसका एक क्या होता है, आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। All devices on network need a unique IP address. अगर आपको नेटवर्क से कनेक्ट होना है, इंटरनेट से कनेक्ट होना है, तो क्या होना, क्या चाहिए आपको वहाँ पे, एक यूनिक एड्रेस चाहिए, उस वो होता है आपका IP address. And IP address is a set of four members, four numbers sorry, the they can range in the value 0 to 255, ठीक है। आपने देखा रहेगा 198.168 डॉट ऐसा कुछ रहेगा, ठीक है। तो इसका एग्जांपल के लिए फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो 34.120.66.79, 107.219.2, ये सब क्या है, आईपी एड्रेस होता है। हर एक सिस्टम का ऐसा कुछ एक आईपी एड्रेस होता है जो चार पार्ट में डिवाइड होता है, ठीक है। और हर एक का जो रेंज होता है, देखो हर एक नंबर जो होता है वो 0 टू 255 के बीच में होता है।
There are three classes of address, class A, class B, class C. अब क्लास ए में क्या होता है, the number between 1 and 27 appears before the first dot, ठीक है। जो फर्स्ट डॉट है, यानी कि ये जो फर्स्ट डॉट है ये वाला 34, यानी कि 34, ये किसके बीच में आता है, यहाँ पे जो आएगा वो 1 से लेके थर्टी, वन से लेके 127 के बीच में आता है। कौन सा, ये क्लास ए की बात कर रहा हूँ मैं। The first number represent the number network address, okay. The last three number represent the node or host number. For example यहाँ पे देखो 34.120.60.66.79, द होस्ट नंबर इज, इसमें होस्ट नंबर क्या है, ये 120 से लेके 79 तक क्या है, होस्ट नंबर है, और ये जो 34 क्या है, ये नेटवर्क एड्रेस है, ठीक है, यानी कि लॉजिकल नेटवर्क एड्रेस है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे देखो मैंने बताया था दो पार्ट होता है, एक नोड एड्रेस होता है, एक लॉजिकल नेटवर्क एड्रेस होता है। तो इसमें क्लास ए में, ठीक है, क्लास ए में ये क्या है, होस्ट नंबर है, और ये जो है नेटवर्क एड्रेस है। अब क्लास बी की बात करते हैं। क्लास बी में क्या होता है, the first number can range in the value of 128 and 191, ठीक है। देखो क्लास ए जो था 1 से लेकर 127 तक था, लेकिन क्लास बी में ये स्टार्ट कहाँ से होगा, इसके बाद 127 के बाद क्या आता है 128। तो क्लास बी जो का जो फर्स्ट नंबर है 128 से लेकर 191 तक रहेगा, जिसमें जो फर्स्ट टू नंबर्स रहेंगे ना फॉर्म्स नेटवर्क एड्रेस, उसमें से जो फर्स्ट टू रहेंगे, यानी कि फर्स्ट टू जो रहेगा वो क्या रहेगा, नेटवर्क एड्रेस बोलेंगे, और जो लास्ट टू रहेगा वो क्या आएगा, होस्ट आईडी, ठीक है। In class C the first number can range in the form of, अब इसके बाद जो क्लास सी रहेगा वो स्टार्ट होगा 191, जो फर्स्ट नंबर रहेगा उसका 192 से लेके 223 तक रहेगा। The first three numbers make up the network address, इसमें पहले तीन जो रहेंगे वो नेटवर्क एड्रेस रहेंगे, और लास्ट नंबर क्या बनेगा, वो होस्ट आईडी बनेगा, यानी कि नोड, नोड, नोड आईडी बनेगा। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब मैंने आपको बताया यहाँ पे दो पार्ट होता है, टीसीपी आईपी। तो यहाँ पे देखो जो मैंने बताया ये था टीसीपी यानी कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। उसके बाद था आईपी, ठीक है। IP is a connectionless protocol, ठीक है, इसमें कोई कनेक्शन नहीं होता है। It is a packet switching protocol that perform addressing and route selection. IP route packet through the internet, through the internet work. It also perform disassembling and reassembling. यानी कि आईपी, आईपी सबको पता होना चाहिए एक्चुअली। आईपी मतलब हर एक जो कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड होता है उसका एक आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। उसके थ्रू ही आप डेटा क्या करते हो, भेजते हो और रिसीव करते हो, ठीक है। आपने क्राइम पेट्रोल में देखा है कोई गलत काम करता है तो पहले वो लोग आईपी एड्रेस ट्रैक करते हैं उसके उसके लैपटॉप का, या फिर जहां पे भी वो कनेक्ट करके कुछ भी हैकिंग वेकिंग करता रहे, ठीक है। आईपी एड्रेस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, तो वो आईपी एड्रेस के थ्रू ही हम लोग क्या करते हैं, डेटा को क्या करते हैं, भेजते हैं या फिर रिसीव करते हैं। डेटा यानी कि पैकेट्स, क्योंकि डेटा पूरा एक साथ नहीं जाता है, ठीक है। डेटा क्या होता है, पार्ट्स में जाता है, छोटे छोटे पार्ट्स में जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं पैकेट्स या फिर कभी कभी बोलते हैं फ्रेम बोलते हैं, ठीक है।
IP also perform error checking, ठीक है। आईपी एड्रेस और, और क्या परफॉर्म करता है, एरर चेकिंग के लिए यूज किया जाता है। ऑलराइट, तो ये था आपका टीसीपी आईपी भी खत्म हो गया। तो यहाँ पे आपका जो है Network Technology का चैप्टर खत्म होता है। मैंने मोस्टली जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना, अगर आप इतना भी पढ़ के जाओगे तो आपको मोस्टली अगर इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आता है वो कवर हो जाएगा। ऑलराइट, सो आई होप आपको सारे जितने भी टॉपिक्स मैंने पढ़ाए समझ में आ करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट सेक्शन में बस मेंशन करके जाना कि आपको सारे टॉपिक जितने पढ़ाए वो समझ में आ गए। और ये जो वीडियो है अपने दोस्तों के साथ जो जिन्होंने अभी ये लेक्चर अटेंड नहीं किया उनको भी शेयर करो, ठीक है, ताकि उनको भी फायदा हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you for joining and happy Holi to everyone. जाके मनाओ अच्छे से होली और फिर पढ़ाई भी करो, ठीक है। ओ Dinesh sir, very nice lecture for HSC student, thank you sir, thank you so so much. Alright guys, bye bye.